हेलो एवरीवन गाइस, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel new Indian era पर। तो जैसे कि आप सभी लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि हमें chemistry का One shot video lecture चाहिए, chemistry का, biology का और सभी सब्जेक्ट के One shot video lecture चाहिए। सो मैंने गाइस अभी यहाँ पे one shot video lecture start कर दिया है डालना। तो इस वीडियोज़ में हम लोग एक ही सिंगल वीडियो में कंप्लीट एक सिंगल चैप्टर को ख़त्म कर रहे होंगे। तो हम लोग अभी फ़िलहाल के लिए solid state स्टार्ट किए, फर्स्ट चैप्टर है। और गाइज आपको मज़ा आ जाएगा इस वीडियो को देखने में। ईच एंड एवरी कॉन्सेप्ट के साथ कम से कम टाइम में पूरे चैप्टर को एक ही सिंगल वीडियो में हम रिवाइज करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलो, so chemistry chapter number one, solid state, complete chapters revision. जैसे कि आप सब जानते हो कि आप सबका एग्जाम आ रहा है और ट्वेल्थ का तो एग्जाम बोर्ड का होके ही रहेगा, आप सबको पता ही है। तो उसी लिए गाइज यहाँ पे मैंने one shot video lecture start की है। आप इसके पहले की वीडियोस भी आप solid state की देख सकते हो, बट आप इस वीडियो को देखने के बाद आपका मजा ही अलग होगा। और इसकी नोट्स में भी आपको मैं प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि मैंने एक स्पेशल टाइप की बेस्ट तरीके की एक बढ़िया सी नोट्स मैंने यहाँ पे बना रखी है, तो आपको बहुत ही अलग लेवल का मजा आएगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं, देखो इस तरीके से मैंने solid state यहाँ पे स्टार्ट किया है। कंप्लीटली आपको जो रिड्यूस सिलेबस है उसको मैंने डाला ही नहीं है, तो रिड्यूस वाला आपको कोई टेंशन की बात नहीं है। और अगर आप सिर्फ इस नोट्स को भी पढ़ लोगे ना तो आप एकदम अच्छे खासे मार्क्स सारा का सारा चीज़ें यहाँ पे निकाल लोगे। तो मैंने एकदम भारी तरीके से अच्छे से सारी चीज़ें यहाँ पे एकदम बनाई है और इस तरीके से आप यहाँ पे पढ़ सकते हो बढ़िया तरीके से, ठीक है। सो डोंट वरी, चलिए शुरू करते हैं गाइस अभी हम लोग इस चैप्टर को पढ़ना। तो सबसे पहले अभी हम लोग यहाँ पे जानेंगे अपने solid state में जो हमारा है। सबसे पहले देखो आप ना बहुत सारी चीज़ें जो है वो रिड्यूस हो चुकी हैं। और गाइज आपको एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि अकेले के सिर्फ इस वीडियो को बनाने में करीबन फोर टू फाइव आवर गए हैं। थ्री से फोर आवर्स कम से कम तो सिर्फ और सिर्फ इस नोट्स को बनाने में गए हैं। और नोट्स को बनाने के बाद जो कि रिड्यूस सिलेबस है, फिर कौन सा टॉपिक इंपॉर्टेंट है, कम टाइम में ज़्यादा रिवीजन कैसे करना है, तो उसके लिए नोट्स वैसे बनाए गए हैं, ठीक है। और उसके बाद ना फिर ये वीडियो क्रिएट करना, फिर अपलोड करना, एक सौ एक तो बात है कि टेन टेन जी बी की वीडियो बनती है तो उसको अपलोड करने में बहुत टाइम जाता है, तो सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं आज गाइस, तो बहुत मेहनत लगती है। प्लीज़ शेयर कर देना, लाइक कर देना और कमेंट बॉक्स में बता देना कि आपको और क्या इंप्रूवमेंट चाहिए और किस सब्जेक्ट पर कौन सी वीडियो चाहिए। बस अगर आप एक बार बता दोगे तो मैं उसको अपलोड कर दूंगा। तो चलिए पेन और पेंसिल बुक उठा लो फटाफट और शुरू करते हैं। बस रेडी हो जाओ, ईयरफोन उठा लो और अकेले एक जगह कहीं बैठ जाओ और आराम से सुनना शुरू करो वीडियोस को, ठीक है। बस ध्यान से पूरे लेक्चर्स को देखोगे ना तो कुछ ना कुछ आपके दिमाग में जाएगा। अब जो बंदा देखेगा भी नहीं तो वो कैसे पास होगा, ठीक है, बात ध्यान रखो। तो solid state chapter number one, तो सबसे पहले गाइस हम स्टार्ट करेंगे आइसोमॉर्फिज्म, जो हमारा रिड्यूस नहीं है, जो रिड्यूस हो गया है मैंने उसको कंसीडर ही नहीं किया है, मैंने उसकी नोट्स भी नहीं बनाई है, ठीक है। तो आपको बस इतना ही पढ़ना है जितना यहाँ पे दिया हुआ है। तो आइसोमॉर्फिज्म एग्जैक्टली क्या है, तो आइसोमॉर्फिज्म हमारा एग्जैक्टली दो या दो से जो हमारा सब्सटेंस होता है, दो या फिर उससे ज़्यादा सब्सटेंसेस जो होते हैं वो सेम क्रिस्टल स्ट्रक्चर में क्या होते हैं, एक साथ मिक्स हो जाते हैं। यानी कि two or more substances having same crystal structure are said to be isomorphous. मतलब कि सिंपल सी बात है कि ऐसे मान लो कोई भी आपके सामने दो हमारे यहाँ पे सब्सटेंस है तो वो एक ही क्रिस्टल स्ट्रक्चर जैसा बनाते हैं, मतलब उनके क्रिस्टल स्ट्रक्चर सेम होते हैं। समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? तो उसे कहते हैं आइसोमॉर्फस। आइफो आइसो आइसो का मतलब होता है सेम, मॉर्फिज्म इसका मतलब होता है स्ट्रक्चर, फिजिकल स्ट्रक्चर, समझा अच्छे से। तो आइसोमॉर्फिज्म मतलब कि कोई भी दो सब्सटेंस सेम तरीके का स्ट्रक्चर दिखाते हैं। जैसे कि हमारा यहाँ पे सो मतलब NaF है और MgO है, ये दोनों के दोनों हमारे सेम क्रिस्टल स्ट्रक्चर दिखाते हैं, बट हैं तो दो अलग-अलग मॉलिक्यूल ना, तो इसीलिए हम इन दोनों को आइसोमॉर्फस कहेंगे एक दूसरे के लिए, ठीक है। चलो, इनका केमिकल कॉम्पोजिशन जो होता है वो सेम होता है in the form of atomic radius या एटॉमिक रेशियो, एक ही बात है, ठीक है, इसका आपको समझ रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पॉलीमॉर्फिज्म की बात करते हैं। पॉली मतलब होता है मैनी, मॉर्फिज्म मतलब स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे इसका मतलब क्या है कि सिंगल सब्सटेंस जो हमारा होगा ना वो दो या दो से अधिक फॉर्म में प्रेजेंट रहेगा। जैसे कि अभी हम यहाँ पे एलोट्रॉप्स की बात करते हैं, जैसे कि हमारा एक कार्बन होता है तो उसके डायमंड भी बनते हैं, ग्रेफाइट भी बनते हैं। तो वैसे ही यहाँ पर क्या होता है कि एक सिंगल सब्सटेंस जो होता है वो एग्जिस्ट करता है दो या दो से ज्यादा फॉर्म्स में। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि कैल्शियम कार्बोनेट हमारा एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, लाइक कैल्साइट एंड एरागोनाइट, ठीक है। तो ये कैल्शियम कार्बोनेट के ही पार्ट होते हैं। तो हम कह सकते हैं कि यस, हमारा यहाँ पे कैल्शियम कार्बोनेट के दो दो पॉलीमॉर्फिक स्ट्रक्चर हैं या पॉलीमॉर्फिक फॉर्म्स हैं, लाइक कैल्साइट एंड एरागोनाइट। तो ये दुनिया में केमिकल सब्सटेंसेस है जो दुनिया में पाए जाते हैं, तो बस आपको याद कर लेना है। अब आते हैं गाइस, आपको पता होगा कि आपके लिए यहाँ पे ionic solid, covalent network solid, molecular solid, metallic solid, ये चार टाइप के सॉलिड आपके बुक में दिया है। बट मेरा ऐसा मानना है कि जो इन्फॉर्मेशन वहां पे दी है उसको पढ़ने के बजाय आप इस टेबल को याद कर लो तो आपका काम हो जाएगा। तो देखो किस तरीके से अगर कोई क्वेश्चन पूछ लिया तो आप कैसे लिखोगे। तो आयोनिक सॉलिड के बारे में अगर किसी ने पूछ लिया तो आप बता सकते हो कि in the ionic solids particles of the units cell is nothing but cations and anions, लिख दो। फिर नेक्स्ट उसके बता देना कि inter particle forces is nothing but electrostatic force in the ionic solid, ठीक है। फिर इसके अंदर हार्डनेस जो होती है, तो हार्डनेस की बात की जाए तो ये हार्ड एंड ब्रिटल होता है, इसका हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, थर्मल इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी यहाँ पे अच्छी खासी होती है। Examples है sodium chloride and C F two, है ना। तो इस तरीके से आयोनिक सॉलिड के बारे में यहाँ पे आपने छह पॉइंट बता दिए। अब और क्या ही चाहिए। ऐसे आप कोवेलेंट नेटवर्क के बारे में बता दोगे, मॉलिक्यूलर सॉलिड के बारे में बता दोगे, मेटालिक सॉलिड के बारे में आप सब एक्सप्लेन कर सकते हो एग्जाम में सिर्फ इस टेबल का इस्तेमाल करके। तो थोड़ा स्मार्ट वर्क करो, हार्ड वर्क करने की जरूरत नहीं है। अब इसमें कुछ भी समझाने जैसा नहीं है इस टेबल में, आपको बस इसको याद कर लेना है। समझाने जाऊंगा तो फिर पाँच छः घंटे की वीडियो बन जाएगी ना। थोड़ा समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ, हमको रिवाइज करने का है, ना कि पूरा का पूरा एकदम एक एक चीज़ें समझाना है। अगर एक एक चीज़ें समझाने चल दूंगा तब तो फिर पाँच घंटे का पूरा लेक्चर बन जाएगा, वीडियो लेक्चर्स बन जाएंगे यहाँ पे।
Getting my point और नॉट? ठीक है, तो ये टेबल को प्लीज याद कर लो और बाकी के सारे सॉलिड्स के बारे में आपको पता चल जाएगा। बस याद रहे कि किसी की मेल्टिंग पॉइंट हाई है तो कोई हार्ड है, कोई बहुत हार्ड है, कोई बहुत सॉफ्ट है, है ना, तो यही सब मिलेगा आपको। अब कोवेलेंट नेटवर्क है तो यहाँ पे कोवेलेंट बॉन्ड ही बनेगा ना, ठीक है। ऐसी अगर मॉलिकुलर सॉलिड तो इसके अंदर मोनोटॉमिक पॉलीटॉमिक मॉलिक्यूल्स दोनों होते हैं। मोनो मतलब सिंगल एटम वाला, पॉली मतलब बहुत सारे एटम वाला। ऐसे ऐसे यहाँ पे लंदन एंड डाइपोलर फोर्स होते हैं, ऐसे इस तरीके से इनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत लो होता है। एग्जाम्पल के लिए बेंजोइक एसिड है, मेटालिक सॉलिड में सोडियम, मैग्नीशियम ये सब आता है, इनके अंदर आयंस होते हैं। तो ये सब आपको याद रखना है, जैसे कि sea of electron in the metallic solid होता है। तो ये सब आप थोड़ा याद कर लो इस टेबल को। अगर आप लाइन से याद करना शुरू करोगे तो आपका ये आंसर हो जाएगा, यहाँ से एक क्वेश्चन पक्का आता है। अब आगे बढ़ते हैं, क्रिस्टल स्ट्रक्चर की तरफ चलते हैं। अब ये टॉपिक अगर आपको समझ गया तो फिर आगे कुछ भी समझने में आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो जो क्रिस्टल स्ट्रक्चर है, पहले तो भाई ये जानते हैं कि क्रिस्टल स्ट्रक्चर आखिर कहलाता क्या है, ठीक है। तो भाई एक बात ध्यान देना, हम जब, मैं आपको एक बात बताता हूँ कि जब हम लोग घर बनाते हैं अपना, जब हम घर बनवाते हैं तो हम क्या करते हैं, बस डायरेक्टली हम लोग ब्रिक्स उठा के और सीमेंट उठा के घर बनाना शुरू कर देते हैं क्या? नहीं, पहले हम एक प्लेस डिसाइड करते हैं। प्लेस को डिसाइड करने के बाद फिर उसके बाद हम लोग आ, मतलब उसके अंदर क्या करेंगे, उसका एक ढांचा बनाएंगे, उसका एक स्ट्रक्चर बनाएंगे। हम लोग डिजाइनर को बुलाते हैं, डिजाइनर क्या करता है, पूरे घर को प्रॉपर डिजाइन करता है कि हाँ ये रूम इधर होगा, ये सब ऐसे होगा, दुनियादारी फलाना ढिमाका पता नहीं क्या क्या, ठीक है। तो वो प्रॉपर स्ट्रक्चर बनेगा। फिर हम लोग देखते हैं कि हाँ ये दीवार इधर से जाएगी तो ये वाला घर यहाँ पे बनेगा, सब कुछ हम देखते हैं ना अच्छे से। तो वैसे ही क्रिस्टल स्ट्रक्चर क्या है, तो एक ऐसा ordered three dimensional arrangement of the particles in a crystal, ठीक है, वो हमारा क्रिस्टल स्ट्रक्चर कहलाता है। यानी कि जैसे, जैसे कि देखो, एक कोई अगर हमारे पास एक क्रिस्टल है, मान लो एक क्रिस्टल है, तो क्रिस्टल विदाउट पार्टिकल नहीं बनता है। तो उस क्रिस्टल में एक प्रॉपर तरीके से, जैसे कि देखो ये पार्टिकल्स, ये पार्टिकल्स कैसे अरेंज है, जो मैं यहाँ पे राउंड राउंड कर रहा हूं ना, तो ये पार्टिकल्स कैसे अरेंज है किसी भी क्रिस्टल में, ये जो हमारा ये पार्टिकल है, तो ये पार्टिकल्स कैसे अरेंज है, ये प्रॉपर एक थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट कैसा है पार्टिकल का किसी भी क्रिस्टल में, तो उसी अरेंजमेंट को हम यहाँ पे क्रिस्टल का स्ट्रक्चर कह सकते हैं, समझा। अब आप कहोगे कि क्रिस्टल के स्ट्रक्चर को आप कैसे डिस्क्राइब करोगे, तो याद रखना दो ही पार्ट में डिस्क्राइब होता है, एक है लैटिस और एक है बेसिस। आप बोलोगे ये लैटिस बेसिस क्या कहलाता है भाई, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे कि हम घर बनवाते हैं तो सबसे पहले हम घर में क्या करते हैं, एक प्रॉपर तरीके से एक ढांचा बनाते हैं उसका कि हाँ ऐसा हमारा घर होगा, नहीं क्या एक डेमो, एक डमी सा एक घर बनवाते हैं, छोटा सा स्ट्रक्चर, ठीक है, तो उसी को कहते हैं लैटिस। लैटिस एक जस्ट ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट होता है पॉइंट्स का, यानी कि हमारे पॉइंट्स कहाँ कहाँ पे अरेंज होंगे किसी भी थ्री, थ्री डी या फिर थ्री डायमेंशनल पीरियोडिक एरे में, यानी कि एक ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट है हमारे पार्टिकल का। एक बात तो फिक्स हो गई ना कि पार्टिकल से ही क्रिस्टल बनता है, तो फिर भैया पार्टिकल को कैसे तुम अरेंज करोगे, तो वही एक प्रॉपर अरेंजमेंट, जो ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट है वही लैटिस है। मतलब कहाँ कहाँ अरेंज करोगे वही हमारा लैटिस है। और बेसिस क्या होता है, वो पॉइंट। अब जैसे कि मान लो ये पॉइंट तुमने यहाँ रखा, फिर ये पॉइंट तुमने यहाँ रखा, ये पॉइंट तुमने यहाँ रखा, तो ये खुद पॉइंट ही बेसिस है, समझा। जो भी तुम उस, जैसे कि तुमने एक स्ट्रक्चर बनाया, तुमने एक स्ट्रक्चर बनाया तो स्ट्रक्चर में तुम्हारा कहीं ना कहीं तो पॉइंट होगा ना, हाँ यहाँ पे ये रहेगा, यहाँ पे ये रहेगा, यहाँ किचन है, यहाँ वॉशरूम है, सब रहेगा ना। तो वैसे ही जो पॉइंट है वो पॉइंट बेसिस है, समझा। और लैटिस यानी हमारा जो ढांचा है, ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट, और उसी में जो पॉइंट्स है उन दोनों को मिला के हमारा प्रॉपर क्रिस्टल बनता है। तो बेसिस क्या है कि एक ऐसा particle attached to the each lattice point, जितने भी हमारे लैटिस पॉइंट है उसमें कौन-कौन सा कितने पार्टिकल अटैच है वही हमारा बेसिस है। और लैटिस क्या है, खुद एक ज्योमेट्रिकल अरेंजमेंट है, और इन्हीं दोनों से हमारा क्या बनता है, हमारा क्रिस्टल बनता है। So what is crystal? It is the small piece of the substance that has many sides and formed when the substance is turned into a solid, समझा, जिसको बहुत सारे साइड्स होती हैं और वो जब सॉलिड में कन्वर्ट होता है तो क्रिस्टल बन जाता है। तो इसको ध्यान रखना। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं exactly about the unit cell. हमारा यूनिट सेल क्या होता है, तो देखो यार, जैसे कि आपने देखा होगा कि एक बहुत बड़ा सॉलिड होता है, तो आपको क्या लगता है कि ये सॉलिड सिर्फ एक अक्खा सा सॉलिड है? नहीं भाई, इसके अंदर छोटे-छोटे बहुत सारे ऐसे ऐसे यूनिट सेल होते हैं। ये छोटे-छोटे यूनिट सेल से बनता है हमारा पूरा सॉलिड। तो आपको क्या लगता है कि इसके अंदर जो यूनिट सेल है सब सेम टाइप के होंगे? ऑब्वियस सी बात है भाई, सेम टाइप के सारे के सारे यूनिट सेल होते हैं, ठीक है। तो यानी कि ये यूनिट सेल हम ऐसा भी कह सकते हैं ना कि ये, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, सारे के सारे एक साथ रिपीट हुए हैं ना, और ये यूनिट सेल बार बार अपने आप को डुप्लीकेट करके या रिपीट करके और बड़ा सा एक सॉलिड क्रिएट कर दिया। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि यूनिट सेल किसी एक बड़े से सॉलिड का एक ऐसा स्मॉलेस्ट रिपीटिंग स्ट्रक्चरल यूनिट होता है किसी भी क्रिस्टलाइन सॉलिड में, और उसी को हम कहते हैं यूनिट सेल। यानी कि unit cell is the smallest repeating structural unit of the crystalline solid is nothing but और, uh, uh, solid is called as unit cell. तो आप ऐसा कह सकते हो कि कोई भी यूनिट सेल एक ऐसा होता है, छोटी सी एक ऐसी बॉक्स जैसी चीज होती है जिससे कि हमारा एक पूरा का पूरा क्रिस्टलाइन सॉलिड फॉर्म होता है या क्रिस्टल बनता है। तो क्रिस्टल छोटे-छोटे यूनिट सेल से ही बनता है। समझ गया अच्छे से, इस बात को ध्यान रखना। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। और ईच यूनिट सेल जो होता है वो अटैच्ड होता है फेसेस के साथ, एजेस के साथ एंड कॉर्नर के साथ। आप कहोगे ये फेसेस, एजेस एंड कॉर्नर क्या होते हैं? तो जैसे कि देखो ये हमारा एक डब्बा जो दिख रहा है ये हमारा एक छोटा सा यूनिट सेल है। अब कोई इसको इधर से देख रहा होगा, कोई इसको इधर से देख रहा होगा, सबके अपने अपने देखने का नजरिया है, तो ये डब्बा सबको उल्टा टेढ़ा दिख रहा होगा अलग अलग पोजिशन में। अब देखो जैसे कि आप अगर इसको ऐसा देख रहे होगे तो आपको अलग दिखता होगा, अगर आप इसको ऐसा देख रहे होगे तो आपको अलग दिख रहा होगा, है ना। अगर आप इसको ऐसा देख रहे हो तो आपको अलग दिख रहा होगा। तो सबके देखने का नजरिया है इस डब्बे को, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कैसा देखते हो, क्योंकि ये थ्री डी स्ट्रक्चर है, ठीक है। चलिए, और कोई कोई इसको ऐसे देख रहे होंगे, है ना, तो वो सबके अपने अपने देखने का नजरिया है। अब यही जो हमारा क्रिस्टल है, ये हमारा छोटा सा यूनिट सेल है, ऐसे ही छोटे छोटे यूनिट सेल बना के एक रिपीट हो रहा है। देखो ये कितना, एक दो तीन चार बार रिपीट हुआ, फिर एक बार और, ऐसा करते करते एक बड़ा सा सॉलिड क्रिस्टल स्ट्रक्चर बनता है, समझा। तो ये अगर हम इस यूनिट सेल के बारे में स्टडी कर लें तो हमको सब कुछ फिर समझ जाएगा। तो एग्जैक्टली फेसेस क्या है, पहले एजेस बताता हूँ क्या होता है। तो ये जो लाइनें होती है ना, ये लाइनें, ये लाइनें जो ये लाइन है, ये जो लाइन्स है, यही हमारा एज कहलाता है। इस बात को आपको ध्यान देना है। इसका लेंथ भी होता है, आगे चल के पता चलेगा। फिर हमारा फेसेस क्या है, देखो तो हमारा जो फेसेस है, ये दीवालें, ये पहली दीवार, फिर ये हमारी ये दूसरी दीवार, समझा, ये वाली, फिर ऐसे हमारी ये देखो तीसरी दीवार, ठीक है, ऐसे हमारी देखो ये वाली दीवार, फिर ऐसे हमारी ये नीचे की दीवार, ये इधर की दीवार। तो ऐसे टोटल कितने फेस हैं, एक दो तीन, इधर का चार, नीचे का पांच और ऊपर का छह, तो छह एजेस हो गए, ठीक है। फिर ऐसे कॉर्नर्स, तो एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, तो ऐसे हमारे कितने आठ कॉर्नर्स हैं और फेसेस कितने हैं, छह हैं, कॉर्नर आठ हैं और एजेस कितने हैं, तो one two three four five six seven eight nine ten, ऐसे यहाँ पे इतने सारे एजेस हैं। और गिन लो आप, आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो ये सब एजेस, फेसेस और कॉर्नर्स कहलाते हैं। ऐसे यहाँ पे देखो इनके बीच का एंगल वगैरह अल्फा बीटा गैमा से बता रखा है। ये ए बी सी डी हमारे जो है यहाँ पे डायमेंशन दिखाते हैं, तो इसको बस ध्यान रखो। चलिए अभी हम यूनिट सेल्स की बात करते हैं। अब हमारा जो टाइप्स ऑफ यूनिट सेल है, तो यहाँ पे हमारे बहुत सारे चार टाइप के यूनिट सेल्स होते हैं, लाइक प्रिमिटिव और simple type of unit cell, body centred unit cell, face centred unit cell, base centred unit cell. अब हम इन चारों टाइप के यूनिट सेल्स की बात करते हैं। देखो भाई एक बात फिक्स है कि अभी अभी मैंने आपको बताया था ना कि हर एक आ, मतलब कोई भी यूनिट सेल हो वो विदाउट, ये हमारा स्ट्रक्चर बनाता है क्रिस्टल का, और कोई भी क्रिस्टल बिना पार्टिकल के बनता है क्या? नहीं। तो पार्टिकल कहीं भी प्रेजेंट हो सकता है किसी भी यूनिट सेल में। मे बी वो कॉर्नर में रहेगा ऐसे ऐसे, ठीक है, वो कॉर्नर में रह सकता है ऐसे ऐसे, देखो कॉर्नर्स में, ठीक है। मे बी तो वो हमारा फेसेस में होगा, ये फेसेस जो है यहाँ पे रह सकता है, है ना। मे बी तो वो बॉडी में रह ले बीचों बीच। इमेजिन करो ना थ्री डी का ये डब्बा, डब्बे के बीचों बीच हो, है ना, जैसे हमारा पंखा लटका होता है बीचों बीच घर के, वैसे ही हमारा यहाँ पे डब्बे के भीतर भी हमारा हो सकता है। तो उसी तरीके से प्रिमिटिव या फिर सिंपल टाइप क्या कहलाता है, तो एक ऐसा यूनिट सेल होता है ये जिसमें जो हमारे पार्टिकल रहेंगे ना, अब देखो भाई यूनिट सेल बिना पार्टिकल के नहीं बनता, तो पार्टिकल कहीं ना कहीं रहता होगा ना, ठीक है। तो कोई भी अगर यूनिट सेल है तो अगर उसका पार्टिकल है तो वो सिर्फ कॉर्नर्स में रहेगा। तो जिस जिस वाले यूनिट सेल में पार्टिकल हमारे कहाँ प्रेजेंट होंगे, कॉर्नर्स में ओनली। देखो यहाँ पे ये कॉर्नर, यहाँ पे ऐसे, ठीक है, समझ रहे हो ना, मैं समझ रहा हूँ क्या बोल रहा हूँ, ऐसे, ठीक है। तो ये देखो ऐसे ये बार बार हट जाता है, ठीक है। तो ये कॉर्नर्स में, मतलब कॉर्नर्स में पार्टिकल रहेंगे। बॉडी सेंटर्ड में क्या होता है कि मान लो ऐसा कोई चीज है, ठीक है, ऐसा कोई चीज है हमारे पास यहाँ पे, ये है हमारा यहाँ पे प्रॉपर सा एक डब्बा, तो इसके कॉर्नर में भी पार्टिकल रहेंगे बॉडी सेंटर्ड में, कॉर्नर में भी, बट एक बीचों बीच, बीच मतलब नहीं क्या डब्बे के अंदर एक बीच में बॉडी में अंदर, तो सेंटर ऑफ इट्स बॉडी और कॉर्नर में भी ऐसे होते हैं। अगर आते हैं फेस सेंटर्ड की बात करते हैं तो फेस सेंटर्ड में कॉर्नर में पार्टिकल तो रहते ही हैं, बट सभी के फेसेस में भी प्रेजेंट होते हैं, ऊपर नीचे, मतलब छह फेस है ना, ऊपर नीचे और चार किनारे, तो छह फेस हो गया ना, तो फेसेस में भी कॉर्नर हमारा यहाँ पे पार्टिकल प्रेजेंट होता है। बात करते हैं बेस सेंटर्ड की, तो बेस सेंटर्ड में क्या होता है कि ऐसे टाइप की यूनिट सेल्स में जो हमारा यहाँ पे पार्टिकल्स होता है वो centre of any two of its opposite faces and in addition to the corner particles. यानी कहने का मतलब सिर्फ इतना सा ही है कि जैसे कि हमारा ये मान लो अगर कोई भी चीज़ है, जैसे कि फॉर एग्जांपल के लिए मैं अगर आपको समझाऊं तो ये हमारा एक ऐसे समझो ये पार्टिकल्स है ऐसे, ठीक है, यहाँ पे आपको ऐसे ध्यान देना है, ये हमारा है, ठीक है। तो पहली बात तो कॉर्नर में जो हमारा यहाँ पे कॉर्नर में तो ये हमारे पार्टिकल्स रहेंगे ही रहेंगे, कॉर्नर्स में तो पार्टिकल रहेंगे ही रहेंगे। अब देखो जैसे कि हमारा ये वाला फेस है और ये वाला फेस एक दूसरे के अपोजिट होगा ना, आप ही बताओ, ठीक है। और ये वाला फेस जो है सामने का फ्रंट का और ये बैक साइड वाला जो फेस है ये तो हमारा अपोजिट ही रहेगा ना, ठीक है। तो एक दूसरे के अपोजिट में, जैसे कि मान लो अगर एक पार्टिकल इधर है तो दूसरा पार्टिकल इधर है, तो एक दूसरे के अपोजिट में ये हो गया ना, अपोजिट में हो गया ना ये, समझा मैं क्या बोल रहा हूँ? मतलब आप इमेजिन करो ना एक घर को, घर की दीवार एक दूसरे के अपोजिट होती है और दीवारें हमारी फेसेस हैं, तो यहाँ पे किसी दो अपोजिट फेस में जब हमारा कोई पार्टिकल प्रेजेंट होता है तो वही है हमारा यहाँ पे, यहाँ पे क्या कहलाएगा, वो बेस सेंटर्ड यूनिट सेल कहलाता है। तो इस बात को आपको अच्छे से ध्यान देना है। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं, हम लोग यहाँ पे क्रिस्टल सिस्टम की बात करते हैं। अब देखो भाई क्रिस्टल बनता कैसे है, क्रिस्टल बनता है पार्टिकल के प्रॉपर स्ट्रक्चरिंग से, ठीक है। अगर पार्टिकल प्रॉपर अरेंज होते हैं, उसी अरेंज होने के तरीके को, उसी अरेंजमेंट के तरीकों को, उसी किस तरीके से कोई अरेंज हो सकता है, जैसे कि आप किस तरीके से घर बना सकते हो। आप जब घर का वो एक नहीं का डेमो घर बनाते हो, जब घर बनवाने के टाइम पहले तो कैसे होता है, जब घर आप बनवाते हो तो डेमो जो घर बनता है ना छोटा सा होता है, वो घर पे एकदम टेबल के ऊपर आप घर बनाते हो छोटा सा डिजाइन, तो वो आपका लैटिस कहलाएगा। आप उसको डिजाइन कहते हो, बट हम यहाँ की लैंग्वेज में उसे लैटिस कहते हैं। लैटिस मतलब किसी भी क्रिस्टल को बनाने के तरीके, मतलब कितने तरीकों से आप पार्टिकल को अरेंज कर सकते हो किसी भी ढांचों में, किसी भी स्ट्रक्चर में, समझा। तो वो क्रिस्टल सिस्टम यहाँ पे अभी आपको समझेगा कि हम लोग किसी भी पार्टिकल को करीबन चौदह तरीकों में अरेंज कर सकते हैं, और जो चौदह तरीके हैं इनसे हमें चौदह टाइप के अरेंजमेंट मिलते हैं, और अरेंजमेंट ही हमारा लैटिस है। तो फोर्टीन टाइप के लैटिस हमारे यहाँ पे बनते हैं, जिनमें से ये फोर्टीन लैटिस जो होते हैं ये करीबन सात क्रिस्टल सिस्टम में डिवाइडेड होता है। और वो सेवन क्रिस्टल सिस्टम कौन से हैं? Cubic, tetragonal, orthorhombic, rhombohedral, monoclinic, triclinic, hexagonal system. तो ये हमारे सेवन क्रिस्टल सिस्टम है जो कि कहाँ से आए हैं? हमारे चौदह टाइप के अरेंजमेंट सिस्टम से। तो ये फोर्टीन लैटिस सिस्टम से सेवन टाइप के क्रिस्टल सिस्टम आए हैं, इस बात को आपको ध्यान देना है, ठीक है। और ये फोर्टीन लैटिस कौन है? लैटिस मतलब चौदह टाइप के अरेंजमेंट, यानी कि हम किसी भी क्रिस्टल को फोर्टीन तरीके से बना सकते हैं, मतलब चौदह तरीके से हम लोग पार्टिकल को अरेंज कर सकते हैं किसी भी क्रिस्टल में, समझा। ये बात आपको समझनी है। और ये जो तरीके हैं वो सात क्रिस्टल सिस्टम के फॉर्म में डिवाइडेड है, यानी क्यूबिक, टेट्रागोनल, ऑर्थोरोम्बिक, ये सब इस तरीके से आपको ध्यान रखना है।
हमारे पूरे इस टेक्स्ट बुक में जो हमारा पहला चैप्टर है तो इसमें ना क्यूबिक, टेट्रागोनल, ऑर्थोगोनल, रोम्बिक ये सब नहीं समझाया है, इसमें से सिर्फ क्यूबिक पे फोकस किया है, तो हम भी सिर्फ क्यूबिक के बारे में ही पढ़ाई यहाँ पे करेंगे। देखो भाई चलो यार बात करते हैं अभी। देखो हमारा क्रिस्टल सिस्टम समझ गया कि हमारा जो क्रिस्टल सिस्टम है इतने टाइप में हमको क्रिस्टल सिस्टम पढ़ने हैं, हमको सात टाइप के क्रिस्टल सिस्टम हमें पढ़ने हैं, जिसमें से हम ज़्यादा फोकस करेंगे क्यूबिक वाले में। तो क्यूबिक वाले में गाइज यहाँ पे हम देखते हैं क्यूबिक सिस्टम में, बाकी किसी का तो दिया ही नहीं है, सिर्फ हम क्यूबिक के ऊपर फोकस करेंगे। तो क्यूबिक सिस्टम जो है हमारा तीन टाइप का है, पहला है सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, फिर body centred cubic unit cell, फिर face centred cubic unit cell. इनके ये शॉर्ट फॉर्म याद कर लो, आगे चल के बहुत फायदा देंगे। अब देखो क्या होता है सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में। सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में यहाँ पे जो पार्ट मतलब पार्टिकल्स होते हैं वो ईच ऑफ एट कॉर्नर्स, किसी भी क्यूब के कितने कॉर्नर होते हैं, किसी भी क्यूब के आठ कॉर्नर होते हैं। आपका घर भी एक क्यूब होता है कमरा, तो उसके भी आठ कॉर्नर चाहे गिन लो, और आठों कॉर्नर में एक एक पार्टिकल हमारा यहाँ पे, मतलब एक एक नहीं बट पार्टिकल्स प्रेजेंट होते हैं, समझा। तो इस बात को ध्यान दें। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, देखो ये, ये पहला कॉर्नर में एक ही, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, और देखो ये अंदर दिख रहा है आठवां, है ना। तो ये सिंपल क्यूबिक में देखो आठवां। अगर आप इस तरीके से नहीं समझे तो इस तरीके से समझ लो। देखो तो ये हमारा पहला इधर है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां, इस तरीके से समझा अच्छे से। अगर आप ऐसे भी नहीं समझे तो आप इस तरीके से समझ लो। देखो फिलहाल ये रियल स्ट्रक्चर है ये वाला, ठीक है। आप ऐसे भी लिख सकते हो, आप ऐसे भी कर सकते हो, बट ये रियल क्यों है जानते हो? देखो यहाँ पे ये पूरा पार्टिकल दिखा दिया है, तो देखो पूरा सर्कल कर दिया है, पूरा सर्कल एक पूरा पार्टिकल है, बट ऐसा नहीं होता है। आपको पता है ना कि हमारा जो यूनिट सेल है वो एक जस्ट रिपीटिंग यूनिट है किसी भी बड़े से सॉलिड का, यानी कि इसके ऊपर भी हमारा क्या बनेगा, इसके ऊपर भी हमारा एक डब्बा बनेगा, इसके ऊपर भी एक डब्बा बनेगा, इधर से भी एक डब्बा बनेगा जब हमारा एक पार्टिकल क्रिस्टल बनाएगा ऐसे, फिर यहाँ पर भी एक ऐसे, फिर यहाँ पर भी एक ऐसे, है ना, यहाँ से भी एक यूनिट सेल, यहाँ से भी एक यूनिट सेल, ऐसे बनेगा ना, चारों तरफ यूनिट सेल बनते जाएंगे, है ना। समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? ठीक है, इस बात को आपको यहाँ पे ध्यान देना है। तो यहाँ पे अभी क्या होगा, यहाँ पे आप लोग को अभी समझना पड़ेगा कि इस तरीके से देखो, देखो यहाँ पर भी एक हमारा यहाँ पे ऐसे एक डब्बा बनेगा यूनिट सेल, समझ रहा, मेरे को बनाने नहीं आ रहा, आप समझ सकते हो मेरी यहाँ पे फीलिंग्स को। देखो ऐसे, फिर ऐसे यहाँ पर भी एक ऐसे यहाँ पे क्रिएट होगा, यहाँ पर भी ऐसे एक क्रिएट होगा, गेटिंग माय पॉइंट और नॉट. ऐसे यहाँ पर भी एक डब्बा बनेगा, फिर यहाँ पर भी एक डब्बा बनेगा, समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? तो इसी तरीके से हर जगह यहाँ पे क्रिस्टल रिपीट होते हैं ना। तो ये जो पार्टिकल है, ये पार्टिकल आपको क्या लगता है कि सिर्फ इस वाले यूनिट सेल का है? नहीं, वो पार्टिकल जो है, ये पार्टिकल जो है, ये इसके अगल बगल जो यूनिट सेल बनेंगे उनके साथ भी शेयर होगा ना, समझा कि नहीं समझा? तो वही बात देखो यहाँ पे दिखाई है कि ये देखो इस तरीके से कुछ हाफ स्ट्रक्चर इसका बनाया है, देखो ना यहाँ पे इसका हाफ स्ट्रक्चर बनाया है, हाफ स्ट्रक्चर। तो ये हाफ स्ट्रक्चर क्या दिखाता है कि ये एक सिंगल पार्टिकल हमारा सभी से शेयर्ड है, तो ये भी एक करेक्ट है, ऐसी कोई बात नहीं है। तो बस हमारा याद रखो भाई कि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में कॉर्नर्स में एक एक पार्टिकल प्रेजेंट रहता है। Body centred cubic unit cell में बॉडी सेंटर्ड में देख लो, ये देखो पहले इधर कॉर्नर, कॉर्नर में तो एक रहेंगे ही रहेंगे, देखो कॉर्नर में तो एक रहेंगे ही रहेंगे, देखो इधर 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 कॉर्नर में टिक कर रहा हूँ, देखो कॉर्नर, कॉर्नर में मैंने टिक कर दिया, ठीक है। बट एक देखो बॉडी के बीचों बीच है, नहीं क्या मतलब, देखो देखो ना यहाँ पे ये कॉर्नर्स में तो है ही ये सब के सब, लेकिन एक बीचों बीच भी है, इसे कहते हैं बॉडी सेंटर्ड। इसके पहले भी जो हमने अभी यहाँ पे देखा था ना, देखो यहाँ पे ये बॉडी सेंटर्ड यही था हमारा टाइप्स ऑफ यूनिट सेल्स में। अब आते हैं हम face centred cubic unit cell में। फेस सेंटर्ड में क्या होता है कि देखो कॉर्नर में देखो है ही, मैं कॉर्नर पहले टिक कर देता हूँ, देखो कॉर्नर मैंने टिक कर दिया तो कॉर्नर में तो है ही है, लेकिन कॉर्नर के साथ साथ हमारे फेसेस में भी प्रेजेंट होते हैं। तो ये फ्रंट फेस, ये साइड का फेस, ये इस साइड का फेस, ये ऊपर का फेस, ये नीचे का फेस, और एक पीछे साइड होगा जो दिख नहीं रहा है, समझा क्या? एक पीछे साइड भी रहेगा जो दिखाई नहीं दे रहा है, जैसे कि आप यहाँ पे समझो इसको, तो ये कॉर्नर हो गया, पहले तो ये कॉर्नर हो गया, ठीक है, ये हमारा देखो ये चारों आठों कॉर्नर हो गए। फिर कॉर्नर के बाद देखो ये वाला ये फेस में, फिर ये वाला पीछे का फेस, ये ऊपर का फेस, ये वाला हमारा जो है ये सामने का फ्रंट का फेस, ये इस साइड का फेस, ये नीचे का फेस, तो छह फेसेस हो गए और आठ हमारा कॉर्नर हो गया। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? इस तरीके से हमारे पार्टिकल्स होते हैं, इस बात को आपको ध्यान देना है, ठीक है। चलो अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे सबसे इंटरेस्टिंग बातें जो कि आपको जिंदगी भर याद रखनी है। कभी भी एक बात ध्यान रखो किसी भी सिस्टम में भाई, किसी भी सिस्टम में याद रखो कि अगर हमारे कॉर्नर के पार्टिकल हैं, कॉर्नर के पार्टिकल हैं तो वो एक पार्टिकल आठ यूनिट सेल से शेयर्ड होता है। यानी कि अगर देखो ये जो पार्टिकल है हमारा, ये एक सिंगल पार्टिकल सिर्फ ये इस वाले यूनिट सेल का नहीं है, समझा, सिर्फ ये इस वाले यूनिट सेल का नहीं है, ये ऐसे आठ पार्टिकल से अटैच, आठ यूनिट सेल से अटैच होगा, समझा कि नहीं समझा? ऐसे इसके अगल बगल बहुत सारे यूनिट सेल बनेंगे यार, तो आठ आठ यूनिट सेल से एक सिंगल पार्टिकल कॉर्नर वाला अटैच होता है। तो इसीलिए अगर मैं बोलूँ कि फिर ये एक सिंगल पार्टिकल का कितना हिस्सा इस वाले यूनिट सेल में आया, तो मैं कहूंगा कि जब वो आठ लोगों से शेयर्ड है तो वन बाय एट्थ पार्ट रहेगा, यानी कि सिर्फ वन बाय एट्थ पार्ट ही इस यूनिट सेल का कोई भी पार्टिकल होता है, समझा। और अगर मैं फेसेस की बात करूं तो फेसेस में भाई देखो, फेसेस में अगर मान लो एक इधर से यूनिट सेल है तो इससे दूसरा अटैच होगा, तो जो इसके बीच में पार्टिकल होगा ऐसे, तो इस पार्टिकल का आधा इसके तरफ और आधा इसके तरफ, है ना। तो फेसेस में क्या होता है कि अगर फेसेस की बात आती है तो फेसेस में क्या होता है, सिर्फ वन बाय टू ही मतलब दोनों से शेयर्ड होता है, मतलब कि आधा ही सिर्फ हमारे यूनिट सेल का होगा, आधा हमारे यूनिट सेल का होगा और आधा दूसरे वाला जो उसके बगल में यूनिट सेल रहेगा उसके साथ अटैच रहता है। इस बात को आपको ध्यान देना है। तो इसी बेसिस पे my dear हम लोग यहाँ पे number of particles of the unit cell हम यहाँ पे फाइंड करते हैं। तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल जो हमारा है इसके पास कितने पार्टिकल होते हैं, तो सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में देखो एक पार्टिकल कितने से शेयर्ड है, आठ लोगों से शेयर्ड है, यानी कि one by eight of H each corners. देखो हमारे पास पहली बात तो आठ कॉर्नर है, और हर एक कॉर्नर में जो एक एक पार्टिकल है, बट वो एक नहीं है, वो एक पार्टिकल आठ अदर यूनिट सेल से क्या होता है, शेयर्ड होता है। तो इसका मतलब क्या है कि वो पार्टिकल जो है ना, ये ये सिर्फ इस वाले यूनिट सेल का वन बाय एट्थ ही हिस्सा है इसके पास, तो वन अपॉन एट्थ हिस्सा है हमारे ईच कॉर्नर में, और ऐसे आठ कॉर्नर है, तो टोटल एक पार्टिकल हो जाएगा हमारे सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में। यानी कि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में सिर्फ एक ही पार्टिकल है, इस बात को ध्यान रखो। बट ये जो है ना, ये इनका जैसे कि होता है ना एक बटे दो यानी कि आधा, फिर वन थर्ड, तो वैसे ही वन एट्थ पार्ट ही सिर्फ इस यूनिट सेल का है। तो अगर वन एट्थ पार्ट सिर्फ एक कॉर्नर में आता है और ऐसे आठ कॉर्नर है, तो टोटल कितना पार्टिकल हो गया, एक ही पार्टिकल हुआ ना। आगे बढ़ते हैं बॉडी सेंटर्ड में। तो बॉडी सेंटर्ड में क्या है कि कॉर्नर तो है, तो कॉर्नर में तो वन पार्टिकल होता है, कॉर्नर में तो वन पार्टिकल होता है ना, और एक बॉडी में है, बॉडी में है तो वन प्लस वन दो हो जाएगा, तो बॉडी सेंटर्ड में दो पार्टिकल्स होते हैं। फेस सेंटर्ड में क्या होता है कि कॉर्नर में तो रहता ही रहता है भाई, कॉर्नर में तो पार्टिकल होते ही होते हैं ना कॉर्नर में, तो कॉर्नर में देखो एक पार्टिकल हो गया, देखो इस चीज को यहाँ सॉल्व किया है, इस चीज को देखो कॉर्नर में एक पार्टिकल हो गया, हमको पता चल चुका है कि कॉर्नर्स में तो हमारे एक पार्टिकल रहेंगे ना, कॉर्नर में एक पार्टिकल, लेकिन फेसेस में कितने होंगे, तो मैंने अभी अभी आपको बताया ना कि फेसेस में एक एक फेस में आधा पार्टिकल ही हिस्से में आता है। जैसे कि अगर मान लो ये सामने का फेस है, देखो आप ये पार्टिकल को देख सकते हो, देखो बीच में से कटा हुआ है, देखो ये भी बीच में से कटा है, ये भी बीच में से कटा है, देखो ये वाला भी बीच में से कटा है, है ना। तो ये आधा कटा हुआ है, मतलब कि आधा वाला इसका पार्ट दूसरा वाला जो यूनिट सेल होगा इसके साथ अटैच होगा, क्योंकि रिपीटिंग यूनिट है ना, तो इसके साथ जो दूसरा यूनिट सेल अटैच होगा ना उसके साथ ज्वाइंट होगा। आप देख सकते हो ना यहाँ पे, तो कोई भी एक पार्टिकल फेसेस में सिर्फ आधा ही हिस्से में आता है किसी भी यूनिट सेल के, और ऐसे कितने फेसेस हैं, छह फेसेस हैं, तो आधा हिस्सा ही एक फेस में आता है, और ऐसे छह फेस हैं, तो one upon two into six तीन पार्टिकल हो गए सिर्फ फेसेस में, और एक कॉर्नर में तो थ्री प्लस वन फोर आ जाएगा, तो face centred cubic unit cell बन गया। इस तरीके से आपको इसको याद रखना है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, relationship between the molar mass, density of the substances and unit cell edge length is deduced in the following steps. तो हम अब इसको देखते हैं, ये एग्जाम में तीन मार्क्स को पूछता है, हमेशा पूछता है ये, तो मैं सोच रहा हूँ कि आपको इसको यहाँ पे मैं सॉल्व करवा दूँ, ठीक है। चलो देखो इसको कैसे सॉल्व किया है। तो अब देखो भाई यहाँ पे बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, ठीक है। देखो अगर मान लो कोई भी हमारा यूनिट सेल है, तो वो भी अगर वो किसका हो सकता है, अब इस दुनिया में भाई 118 तो एलिमेंट ही होते हैं, तो 118 में से एलिमेंट से तो बाहर जाएगा नहीं, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, उसका कुछ तो मतलब अगर मान लो जैसे कि ये हमारा एक सिस्टम है, ऐसे एक हमारा कोई यहाँ पे लैटिस है या एक क्रिस्टल है, तो इसका एज लेंथ भी होगा ना। एज लेंथ क्या होता है, एज का लेंथ, यानी कि ए से दिखाते हैं एजेस का लेंथ, ठीक है। अब ध्यान देना, और ये जो हमारा यहाँ पे हमारा यूनिट सेल है ये किस फॉर्म में है, क्यूब के फॉर्म में है, और किसी भी क्यूब का वॉल्यूम क्या होता है? किसी भी क्यूब का वॉल्यूम उसका साइड का क्यूब कर देने का। तो इसका साइड क्या है? ये जो साइड है इसका, ये साइड क्या है इसका? ये साइड जो है, ये ये हमारे एजेस ही तो इसके साइड है। जो हमारा एजेस है, ये एज ही तो इसका साइड है। समझा कि नहीं समझा मैं क्या बोल रहा हूँ? इसके एज ही तो इसके साइड है। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? यानी कि एज का क्यूब ही उसका वॉल्यूम होगा। तो ए हमारा एज लेंथ हो गया और ए क्यूब हमारा वॉल्यूम ऑफ यूनिट सेल हो गया। और स्मॉल एम जो है तो वो कितने, देखो पार्टिकल प्रेजेंट होते हैं हमारे सारे यूनिट सेल में, तो उन पार्टिकल का मास हो गया। और स्मॉल एन जो है वो कितने पार्टिकल है वो हमारा हो गया, ठीक है, मतलब कितने पार्टिकल हो गया। तो आप ही बताओ, अगर मान लो कि एक पार्टिकल का मास एम है और ऐसे एन नंबर ऑफ पार्टिकल हैं, जैसे कि एक, एक रोटी की कीमत दो रुपए है और आपको पांच रोटी खरीदनी है तो फाइव इंटू टू करोगे ना, तो वैसे अगर मान लो एक पार्टिकल का मास एम है तो यहाँ पे पार्टिकल्स पर यूनिट जो हमारा नंबर एन है तो एम इंटू एन कर दोगे तो मास ऑफ यूनिट सेल मिल जाएगा, टोटल यूनिट सेल। क्योंकि यूनिट सेल भाई किससे बनता है? यूनिट सेल हमारे पार्टिकल से बनता है। जैसे कि हमारी पूरी बॉडी खून है, मसल है, हड्डियां हैं, स्किन है, ये बाल है, इन सबसे बनती है। तो अगर इनका वजन कर दोगे तो हमारे बॉडी का वजन मिल जाता है। तो वैसे यूनिट सेल में भी अगर पार्टिकल का मास मिल गया मतलब यूनिट सेल का मास मिल गया, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं। अब देखो तो इसकी कुछ, अब देखिए जैसे कि आप अगर ये हमारा क्यूब है तो क्यूब में कुछ वॉल्यूम भी है। वॉल्यूम मतलब कितना जगह खाली होता है। किसी भी ग्लास का वॉल्यूम कैसे पता करोगे कि उस ग्लास में कितनी जगह खाली है पानी भरने के लिए, वही उसका वॉल्यूम कहलाती है, ठीक है। तो इसमें भी यहाँ पे खाली जगह मतलब वॉल्यूम है। अब इसका कुछ मास भी है, तो मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है? डेंसिटी होती है। तो यहाँ पे डेंसिटी ऑफ यूनिट सेल हम निकालेंगे, जो कि इस सिंबल से दिखाया जाता है। इस सिंबल का नाम है रो, आर एच ओ। तो हमारा यहाँ पे डेंसिटी कितनी होती है? Mass of the unit cell divided by volume of the unit cell. और मास कितना मिला यूनिट सेल का? एम इंटू एन। और यूनिट सेल का वॉल्यूम है ए क्यूब, यानी कि एज लेंथ का क्यूब कर दोगे, साइड का क्यूब मतलब हमारा यहाँ पे वॉल्यूम मिल गया ए क्यूब। वैसे भी ए क्यूब ही इसका वॉल्यूम होता भी है, तो आप इसको याद रखना लाइफ टाइम, ठीक है। चलो अभी हम थोड़ा सा आगे निकलते हैं, ठीक है। अगर मान लो हमारा कैपिटल एम जो है ये मोलार मास है किसी सब्सटेंस का। मान लो अब देखो हमारे पास एक सब्सटेंस है, तो हर एक सब्सटेंस में हमारे यूनिट सेल होते हैं छोटे छोटे। तो ये यूनिट सेल अगर है तो ये किसी सब्सटेंस का ही होगा ना, जैसे कि सोडियम का होगा या किसी और भी एलिमेंट का होगा, तो किसी ना किसी का तो यहाँ पे हमारा सब्सटेंस होगा ही होगा। तो एम जो है मान लो वो मोलार मास है किसी सब्सटेंस का, तो हमारा जो मोलार मास है ये क्या होता है? ये mass of single particle into number of particle per mole, ये हमारा कहलाता है, ये फॉर्मूला है, इसको याद रख लो, ठीक है। चलो तो यहाँ पे मास ऑफ वन पार्टिकल कितना है भाई? Mass of one particle small M है, तो यहाँ पे small M into Avogadro number पता है ना, six point zero two two into ten raise to twenty three होता है, ये तो आपको याद होना चाहिए, नौवीं दसवीं ग्यारहवीं में हर जगह था।
तो ये Na बन जाएगा। अब देखो ये molar mass is equal to mass of one particle into Avogadro number आ गया। तो यहाँ पे अगर मैं मास ऑफ वन पार्टिकल निकालूं तो ये हमारा कैपिटल एम अपॉन एन आ जाएगा, मतलब ये Na हमारा इधर चला जाएगा, समझा। इसको हमने इक्वेशन नंबर थर्ड दे दिया। अब देखो हम क्या करेंगे, एक ही बार में एक झटके में हम सब सॉल्व कर देंगे। देखो एक झटके में सब सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। देखो अब क्या करने का है हमको, जो हमारा ये इक्वेशन नंबर हमारा यहाँ पे देखो क्या मिला है, थ्री मिला है हमको, जो भी हमारा यहाँ पे है। तो ये इक्वेशन नंबर टू में यानी कि इसमें हम लोग ना इस वैल्यू को पुट कर देंगे, यानी कि ये जो स्मॉल एम है ना इसके जगह में हम capital M upon N A, याद रखना कैपिटल एम मोलार मास है, तो यहाँ पे देखो हमने capital M upon N A रख दिया एम के जगह में, ठीक है। और इसको सॉल्व करेंगे तो ये एन ए नीचे आ जाएगा, देखो एन ए नीचे आ गया और ये हमको मिल गया वैल्यू। तो देखो यही ना, एन को पहले लिख दो चाहे एम को बाद में लिख दो, तो density is equal to number of particle, molar mass of the substances, volume of the cube और N A is the Avogadro number. तो इस तरीके से हमको सारी चीजें यहाँ पे मिल जाती है। आगे बढ़ते हैं अभी, तो ये तुमको समझ में आ गया होगा। तो इस चीज को याद रखना, एग्जाम में तीन मार्क्स को आता है ये वाला थियरम, ठीक है, ये बात ध्यान रखना अच्छे से। चलो अभी आगे निकलते हैं यहाँ पे। अब हम आते हैं packing of particle in a crystal structure. अब देखो भैया, packing of particle in a crystal structure में समझना है, ठीक है। कभी भी यार एंजॉय किया करो अच्छे से और मस्त अच्छे से पढ़ाई किया करो। कभी भी अगर तुम लाइफ में ना अगर ऐसे टेंशन में रहोगे ना तो फिर प्रॉब्लम में फंस जाओगे। पढ़ाई लिखाई में बहुत ध्यान देने का, बढ़िया आगे बढ़ने का, देखो क्या करने का, लाइफ एंजॉय भी करने का, पढ़ाई भी करने का, पढ़ाई से कॉम्प्रोमाइज़ कभी नहीं करने का। देखो चुपके चुपके से घर में पढ़ाई करने का और बाहर फुल मस्ती करने का <laughs> ऐसे ही करने का, ठीक है। चलो अभी आगे निकलते हैं। तो packing of particles in a crystal structure. अब देखो ये क्या कह रहा है कि किसी भी क्रिस्टल स्ट्रक्चर में, भाई ये तो पता है कि क्रिस्टल स्ट्रक्चर पार्टिकल से ही बनता है, ठीक है, बट वो पार्टिकल की पैकिंग कैसे होती है, मतलब कॉर्नर्स में या किस तरीके से पार्टिकल अरेंज होते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। तो यही हमको अभी यहाँ पे देखना है कि पैकिंग कैसे होती है किसी भी पार्टिकल की। तो पहली बात तो ये ध्यान दो भाई कि जो पार्टिकल है वो हार्ड स्फीयर के तरीके से ट्रीट किया जाएगा, उसको हम गुब्बारा बलून नहीं मानेंगे, उसको हम हार्ड स्फीयर के तरीके से उसको हम क्या करेंगे यहाँ पे ट्रीट करेंगे। चलो अब दूसरी बात, कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है? तो कोऑर्डिनेशन नंबर नेबरिंग स्फीयर, मतलब जो नेबर में यानी कि उसके बगल में जो स्फीयर्स होते हैं, नेबरिंग स्फीयर्स यहाँ पे है जो कि टच करते हैं किसी भी एक गिवन स्फीयर को। फॉर एग्जांपल जैसे कि अगर तुम इस स्ट्रक्चर में देख लो तो इस स्ट्रक्चर में, इस स्ट्रक्चर में इसके अगल बगल कितने हमारे स्ट्रक्चर्स हैं, तो ये है, ये है, ये है, ये है, समझा? तो ये, ये, ये इसके सब नेबर कहलाएँगे, समझा कि नहीं समझा? जैसे मैं क्या बोल रहा हूँ, जैसे कि इसके अगल बगल में ये, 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 ये सब है, समझ रहे ना क्या बोल रहा हूँ? तो one two three four five six seven eight ऐसे। बट इसके, इसको टच कितने लोग कर रहे हैं? इसको टच ये वाला कर रहा है, ये कर रहा है, ये कर रहा है और ये कर रहा है, तो चार इसके नेबर्स हो गए। समझ में आया? यानी कि कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है कि neighbouring sphere That touch any given spheres is its coordination number. मतलब कि अगर मान लो ये पार्टिकल को, ये पार्टिकल को, ये वाला, ये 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 टच करता है, इसका मतलब कितने लोग टच कर रहे हैं इस पार्टिकल को? चार लोग। मतलब कि इसका कितना कोऑर्डिनेशन नंबर होगा? चार होगा। समझा अच्छा फिर जितने लोग टच करते हैं वो उसका कोऑर्डिनेशन नंबर कहलाता है। अब हम आते हैं सबसे पहले क्लोज्ड पैक्ड स्ट्रक्चर के बारे में जानेंगे, ठीक है। यहाँ पे जरा ध्यान दो अच्छे से, किसके बारे में जाएंगे? क्लोज पैक स्ट्रक्चर। तो क्लोज्ड पैक स्ट्रक्चर में क्या होता है कि क्लोज पैकिंग जो होती है ये वन डायमेंशन में होती है। वन डायमेंशन, टू डायमेंशन क्या है आगे बताऊंगा, बस पहले यहाँ ध्यान दो कि वन डायमेंशन में होती है। और यहाँ पे लीनियर, लीनियर चीज को अरेंजमेंट जो है पार्टिकल का, पार्टिकल का मैंने बताया ना चौदह टाइप में आप अरेंज कर सकते हो। तो पार्टिकल का अरेंजमेंट यहाँ पे कितने लीनियरली होता है, ठीक है। मतलब पहला पार्टिकल के बाद सीधा दूसरा पार्टिकल, फिर तीसरा पार्टिकल, फिर ऐसे ऐसे करते करते सारे पार्टिकल लीनियर एक डब्बा बना देंगे ऐसा, ठीक है। तो ये हमारा एक क्लोज्ड पैकिंग हो गई, इस बात को आपको ध्यान देना है। यानी कि एक यहाँ पे लिखा है ना, देखो यहाँ पे पढ़ सकते हो कि एक closed packed one dimensional structure results by arrangement of the sphere to touch each other in a row, मतलब रो में एक अटैच करते हैं ऐसा, और नीचे कहीं नहीं, नीचे ऊपर कहीं अटैच नहीं होगा, सिर्फ रो में एक बार अटैच होगा हर एक पार्टिकल। अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे क्लोज्ड पैक डायमेंशन में आते हैं, इसमें आते हैं। अब देखो ये आपकी बुक में दिया हुआ है बहुत अच्छे तरीके से, मैंने इसको यहाँ पे नोट्स बना दी है, आप इसको देख सकते हो इस तरीके से, इतना ही पढ़ लोगे तो सब समझ में आपको आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखो तो close packing in two dimension, तो टू डायमेंशन में यहाँ पे दो टाइप से होता है। अब देखो मतलब दो तरीकों से हम करेंगे टू डायमेंशन में ना, तो हम दो तरीके से करेंगे। जैसे कि देखो पहला स्क्वायर क्लोज पैकिंग और दूसरा हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग। अब जो हमारा स्क्वायर क्लोज पैकिंग है इसमें क्या करेंगे कि हम एक पार्टिकल को सीधा अटैच कराते जाएंगे और उसके नीचे भी एक पार्टिकल की लेयर लगाएंगे, जिससे कि ये नीचे भी अटैच रहेगा। बट ये वाले में क्या था, ये नीचे कहीं अटैच है क्या? नहीं। ऊपर अटैच है क्या? नहीं। बट यहाँ पे क्या होगा, क्लोज, क्लोज पैकिंग में, क्लोज पैकिंग में यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे देखो देखे रखा है कि close packing in two dimension, और ये क्या था हमारा close packing in one dimension, ठीक है। तो टू डायमेंशन में दो टाइप है, स्क्वायर एंड हेक्सागोनल। तो स्क्वायर वाले में पहले ऐसे डालो फिर उसके बाद तो नीचे भी देखो यहाँ पे शेयर्ड हो गया, फिर ये ऐसे चार चार कितने भी लेयर तुम लगा सकते हो। तो एक पार्टिकल के अगल बगल एक चार पार्टिकल्स अटैच होते हैं, मतलब कि स्क्वायर क्लोज पैकिंग में जो हमारा यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो फोर का होता है, ठीक है। मतलब हर एक सिंगल पार्टिकल चार अलग अलग पार्टिकल से अटैच होता है। बट अगर हेक्सागोनल की बात करें तो हेक्सागोनल में क्या होता है, हल्का सा टिल्ट कर देगा, जैसे कि इसको इधर खींच लिया और इसको अंदर भेज दिया। देखो ना यहाँ पे आप इसका शेप देख के समझो ना, ये फीलिंग को समझो, इसको मैं आप कैसे कहूंगा, ठीक है। इसको हल्का सा इधर कर दिया, इसको अंदर कर दिया, समझ रहे हैं, ऐसा अरेंजमेंट, मतलब यहाँ हेक्सागोनल बन रहा है। मतलब एक पार्टिकल यहाँ स्क्वायर बना रहा था और यहाँ एक पार्टिकल देखो कितने लोग से अटैच है, छह छह लोगों से अटैच है एक पार्टिकल, समझ रहे हैं कितने लोगों से अटैच है, छह छह लोगों से अटैच है, यानी कि हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग है। समझा कि नहीं समझा? यानी कि एक पार्टिकल हेक्सागोनल यानी छह छह लोगों से अटैच होता है। तो ये हमारी हो गई टू डायमेंशन में।
यानी कि इसके टू डायमेंशन है, एक इधर भी एक ऊपर भी, ऐसे टू डायमेंशन है इसका। जैसे देखो इसका भी यहाँ पे एक इधर भी और एक इधर ऐसे भी टू डायमेंशन। मालूम है ना ये वन और ये टू डायमेंशन। थ्री डायमेंशन क्या होता है, ऐसे ऐसे और ऐसे, ये थ्री डायमेंशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे फिलहाल अभी वन, यहाँ पे टू डायमेंशन है और ये क्या था, ओनली वन डायमेंशन है, मतलब ना तो ऊपर ऐसे नहीं जाएगा, सिर्फ यहाँ पे क्या रहेगा वन डायमेंशन। देखो थ्री डायमेंशन कैसे होता है, ऐसे ऐसे और ऐसे। टू डायमेंशन कैसे होता है, ऐसे ऐसे। वन डायमेंशन ओनली एक लाइन, तो ये वन डायमेंशन है, ठीक है। ये हमारा, और जो हमारा ये है यहाँ पे, ये देखो ये, ये टू डायमेंशन है और ये भी हमारा टू डायमेंशन है, समझा अच्छे से। बट ये स्क्वायर बना रहा है, ये हेक्सागोनल है, इस तरीके से। चलो आगे बढ़ते हैं, closed packing in three dimension. अब देखो थ्री डायमेंशन में क्या होगा, देखो यहाँ पे ध्यान से समझना अच्छे से, ठीक है। देखो ये पार्टिकल ये ऐसे भी है, समझा, लेकिन इसके आगे आगे भी है ना पार्टिकल। देखो अभी ये, ये जो डब्बे यहाँ पे बने हुए हैं, तो कोई एक डब्बे के बीच में जाओ, किसी बीचों बीच में जाओ, ठीक है, बीच में जाओ, मतलब एक घुसा हुआ जो अंदर घुसा हुआ किसी पार्टिकल में जाओ, ठीक है। तो जब उसके अंदर घुसोगे देखोगे ना, तो एक तो वो ऐसा बनाएगा और उसके आगे भी एक पार्टिकल होगा ना, समझा कि नहीं समझा। तो ये थ्री डायमेंशन है। तो थ्री डायमेंशन स्ट्रक्चर में आप यहाँ पे देखो क्या होता है, दो टाइप यहाँ पर भी है। पहला है स्टैकिंग। स्टैकिंग मतलब क्या होता है, जैसे कि देखो क्वाइन है, क्वाइन एक के ऊपर दूसरी क्वाइन, तीसरी क्वाइन, ऐसे ऐसे ये क्वाइन रखते हैं ना, उसको कहते हैं स्टैकिंग करना, ठीक है। तो stacking of two hexagonal closed packed layer, देखो यहाँ पे ये हमारी हेक्सागोनल क्लोज्ड पैक लेयर है, तो ये एक पहली लेयर हो गई ना, मतलब कि एक ऐसा मान लो ऐसा तुमने उठाया एक लेयर, ये ऐसा और ये अंदर, फिर ये बाहर, फिर ये अंदर, ऐसी वाली एक लेयर उठाओ, मतलब दो लेयर उठाओ और एक दूसरे को रख दो। मतलब इसको अभी तुम्हें इमेजिन करने का रे बाबा, ऐसा खेल हम बचपन में खेलते भी है। तो इसको मान लो तुमने उठाया और एक और ऐसा ही लिया और उसको कैसे रखा तुम लोगों ने, कुछ इस तरीके से रखा। देखो तो ये, ये नीचे वाली लेयर हो गई और ये देखो ये बाहर निकला है, फिर ये देखो ये इधर है, फिर देखो ये ऐसा है, और इसी के ऊपर देखो रेड वाला लेयर, रेड वाला लेयर एक ऐसा ही हेक्सागोनल उठाओ और उसके ऊपर रख दो। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि मैं यहाँ पे समझाता हूँ, देखो ये एक डब्बा है हमारा ऐसे ऐसे ऐसे, और ये एक हमारा ऐसे है, ठीक है, ऐसे। तो अब हमने यहाँ और एक ऐसा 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 है, ठीक है। हमने क्या किया, एक ऐसा डब्बा उठाया जो हम ऐसे रखेंगे कि इसके जो इसके होल बच गए ना, वहां पे इसको हम इसको रखेंगे ऐसा कुछ, समझ रहे हैं, हम कुछ ऐसा रखेंगे इसकी दूसरी लेयर। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट, समझा कि नहीं समझा? कुछ इस तरीके से उसके ऊपर ही, उसके ऊपर हमने अरेंज किया। तो ये है स्टैकिंग वन अनदर, एक के ऊपर एक ऐसा। और stacking of square close packing में क्या होता है कि स्क्वायर शेप्ड में, मतलब कि हम इसको उठाएंगे और देखो ये जो है ना, ये है, इसके ऊपर, इसके ऊपर नॉर्मल रखेंगे। फॉर एग्जांपल लाइक कि जैसे कि ये खुद की एक लेयर है, अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करेंगे, हम इसके ऊपर फिर से एक लेयर बनाएंगे। जैसे कि हम इसके ऊपर एक और लेयर डालेंगे, ऐसे ऐसे मैं ऊपर डाल रहा हूँ तो एक और ऊपर उठ जाएगा ना लेवल, इसका ऊपर उठ जाएगा ना लेवल। देखो वैसे यहाँ पे हुआ है, तो ये देखो ये हमारी एक लेयर है, ये कंप्लीट हमारी एक लेयर है। फिर उसके अंदर देखो ये वाली देखो दूसरी लेयर है ना, ये दूसरी लेयर अब दिख नहीं रही है वो, तीसरी लेयर देखो इधर है, फिर देखो चौथी लेयर इधर है, समझ रहे ना। तो एक के ऊपर एक के ऊपर हमने यहाँ पे लेयर लगा दिया, तो ये हो गई हमारी stacking of square closed packing layer.
समझा? तो यहाँ पर भी सारी लेयरें सेम ही होती है, बस एक के ऊपर एक रखते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, ये हेक्सागोनल है, तो इसके वॉइड को हम फिल कर रहे होते हैं। वॉइड मतलब छोटा गड्ढा या वॉइड मतलब एम्प्टी स्पेस, तो ऐसे होता है। तो बस आपको यहाँ पे ये देख के रखो, यहाँ पे वॉइड बनते हैं हमारे, एक तो टेट्राहेड्रल वॉइड और एक हमारा ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ऐसे हमारे यहाँ पे वॉइड क्रिएट होते हैं। तो इन बातों को थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे दिमाग में अपने रखो। चलिए अब हम इसके आगे बढ़ते थोड़ा सा, यहाँ पे आ जाओ जरा, placed placing third hexagonal close packing. अब देखो उसके आगे का पार्ट है ये, ठीक है। अब देखो, अब हमने क्या किया, अभी तो हमने यहाँ पे क्या किया था कि एक लेयर लिया था और उसके ऊपर देखो ये हमारी एक हेक्सागोनल लेयर हो गई, नीचे वाली ब्लैक वाली, और रेड वाली एक उसी के जैसे दूसरी लेयर हो गई। अब हम क्या करेंगे, एक और लेयर लेके आएंगे और इसके ऊपर लगाएंगे। तो देखो यहाँ पे दो तरीके हैं लगाने के, मतलब लेयर लगाने के, ठीक है। <laughs> तो placing third hexagonal close packing, देखो भाई कैसे लगाओगे यहाँ पे, देखो तो देखो ये हमारा पहला लेयर हो गया और इसके ऊपर देखो दूसरा लेयर और तीसरा लेयर, ऐसे, मतलब गेटिंग my point और नॉट। देखो देखो यहाँ पे ध्यान से समझो, ये हमारी पहली लेयर है, ये दूसरी लेयर, ये तीसरी लेयर। समझा मैंने क्या बोला, कैसे यहाँ पे यूज किया है, समझा, एक के बाद एक कैसे। देखो इन तीनों से समझो, ये पहली लेयर के सारे डब्बे हैं, तो ये जो दूसरी लेयर लगाया है ये कैसे लगाया है, ये पहली लेयर के जो वॉइड यानी एम्प्टी स्पेस बीच में बचेगा ना, देखो ऐसे ये, ये और ये, तो देखो बीच में खाली जगह बची ना, तो उसके ऊपर एक दूसरा डब्बा रख दिया। देखो ये दूसरा डब्बा यहाँ पे रख दिया, समझा अच्छे से। फिर ऐसे इस लेयर को पूरा लगा डाला ऐसे, तो फिर इसके ऊपर भी कुछ गड्ढे बचेंगे ना, तो उसके ऊपर देखो तीसरी लेयर लगा दिया। समझ में आया क्या? तो ये पहला तरीका हो गया। और दूसरा तरीका कैसा है, दूसरा तरीका कैसा है, एक के ऊपर एक, जैसे कि देखो यहाँ पे देख लो, आप तरीकों को समझो, इस डिजाइन को देखो और इस डिजाइन को देखो, समझा कैसे बोल रहा हूँ। इसमें स्टार्टिंग के दो आगे है, इसमें एक ही आगे है, समझा। इसमें देखो इसका डिजाइन, इसका डिजाइन देखो, तो डिजाइन देख के समझ जाओ ना कि ये एक्सपांडेड व्यूज है, ठीक है। यहाँ पे दो तरीके हैं हमारे थर्ड हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग में। अभी हमारा कैसा था, यहाँ पे हमारा ये क्या था, सेकंड वाला था, ठीक है, बट ये हमारा कैसा, यहाँ पे ये थर्ड हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग है। इसके दो रास्ते होते हैं, आपके टेक्स्ट बुक में अच्छे खासे दिया, उस इसको बहुत बड़ी थियरी लिख के रखी है, बट मैंने आपको एक ही बार में समझा दिया, किसी थियरी की जरूरत ही नहीं है यहाँ पे, ठीक है। चलो अब हम थोड़ा सा आगे के कॉन्सेप्ट में बढ़ते हैं, जहां से एग्जाम में क्वेश्चन में क्वेश्चन मतलब आते हैं। देखो भाई अब ये थोड़ा पढ़ लो इसको कि the octahedral voids are half of the tetrahedral voids. ये एक स्टेटमेंट है, ये लिख लो, इसको याद कर लो कहीं तो। यानी कि वॉइड क्या होता है, वॉइड, वॉइड मतलब एम्प्टी स्पेस, वॉइड मतलब एम्प्टी स्पेस। और यहां देख लो अच्छे से कि ये जो हमारा ऐसा वॉइड बनता है, देखो ये जो ऐसा वॉइड बना, देखा जो खाली हमारा होल है, होल, ये वॉइड जो होल बना है ये टेट्राहेड्रल कहलाता है। और जो ये वाला वॉइड बना ना, यहाँ का होल देखो, ये वाला होल, तो ये हमारा ऑक्टाहेड्रल वॉइड कहलाता है, ठीक है। इस बात को ध्यान रखो अच्छे से। चलिए अभी आगे निकलते हैं, आगे निकलते हैं, ठीक है। सो ये जो हमारा यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल वॉइड जो होता है ये हमेशा हाफ होता है टेट्राहेड्रल वॉइड्स के, इस बात को आपको समझ के रखना है।
चलिए अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो पैकिंग एफिशिएंसी, अब हम इसके बारे में जानेंगे कि मतलब कोई भी पार्टिकल या कोई भी सिस्टम के अंदर कितने पार्टिकल, अ, पैक हो सकते हैं। यानी कि देखो पैकिंग एफिशिएंसी क्या होती है कि volume occupied by particle in a unit cell upon total volume. For example जैसे कि मान लो तुम्हारे ग्लास में 100% पानी भर सकते हो, बट तुमने कितना भरा, सिर्फ 80% पानी भरा, ठीक है। तो ये तुम्हारी पैकिंग एफिशिएंसी होगी, यानी कि तुमने 100 था लेकिन 80 ही भरा है, ये पैकिंग एफिशिएंसी है। मतलब कि जैसे कि अगर तुमको मैं पकड़ लूं और तुमको मैं 10 झापड़ मारूं फटाफट फटाफट फटाफट, लेकिन तुम ना 11 झापड़ सह सकते हो, ठीक है। तो तुम्हारी एफिशिएंसी झापड़ खाने की कितनी है, तुम्हारी एफिशिएंसी है झापड़ खाने की 11 झापड़ तुम खा सकते हो, ठीक है। यानी कि तुम 10 झापड़ तक इजीली खा जाओगे, बट 11वें झापड़ में तुमको चक्कर आने लगेगा। तो वैसे किसी भी, अ, प-, मतलब यूनिट सेल में पार्टिकल हम लोग अटैच कराते हैं ना, तो किसी भी यूनिट सेल में कितने पा-, मतलब पार्टिकल्स ने कितना वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लिया और उस यूनिट सेल में कितना वॉल्यूम अवेलेबल था, डिवाइडेड बाय इंटू 100 कर दो तो आपको पैकिंग एफिशिएंसी मिल जाती है, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान देना है और बाकी डेफिनेशन तो आप रीड कर ही लोगे। समझा मैंने क्या बोला। चलिए अब सभी की पैकिंग एफिशिएंसी फाइंड करते हैं। तो कुछ सिलेबस में आपकी रिड्यूस है और कुछ आपके सिलेबस में रिड्यूस नहीं है। तो जो रिड्यूस नहीं है उसको मैं यहाँ पे बताऊंगा और जो रिड्यूस है उसको नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो packing efficiency in simple cubic lattice, क्या बोल रहा हूं मैं, packing efficiency in simple cubic unique lattice, यहाँ पे हम लोग जरा यहाँ पे अभी ध्यान देते हैं, ठीक है, जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये जो यहाँ पे चीजें हैं ना, आपको इसके बारे में यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा कि पहली बात तो हम इसको स्टेप्स में सॉल्व करेंगे। अब देखो जैसे कि मान लो ये हमारा पहला पार्टिकल, दूसरा पार्टिकल, तीसरा, चौथा, चार पार्टिकल है किसी भी तरफ में। देखो तो एक पार्टिकल के सेंटर से, अब पार्टिकल का ये सर्कल में तो रेडियस भी है इसका, तो यहां से लेकर के यहां तक का ये एज हो गया ये ए, और इस सेंटर से लेके यहां तक का एक रेडियस और यहां से लेके यहां तक का एक रेडियस, मतलब दो रेडियस, यानी कि एक ए जो है ये दो रेडियस के बराबर है, यानी कि एक ए जो है ये दो रेडियस के बराबर है। तो यहां से हम लोग क्या कर सकते हैं, R is equal to A by two निकाल सकते हैं, निकल गया। अब स्टेप टू में आते हैं, वॉल्यूम निकालते हैं इस पूरे इसका। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर, तो एक किसी भी स्फीयर का, एक किसी भी स्फीयर का वॉल्यूम कैसे होता है, हमने नौवीं में दसवीं में पढ़ा था four upon three pi R का क्यूब होता है, और आर की वैल्यू ए बाई टू मिली है तो यहाँ पे ए बाई टू डाल देंगे, क्यूब बन जाएगा। अब ये क्यूब जो है ये ए के पास जाएगा और टू के पास भी जाएगा, तो ये ए क्यूब अपॉन एट बन जाएगा, क्योंकि two into two into two हमारा टू का क्यूब एट होता है। फिर ये जो चार है यहाँ पे, ये चार है, इस चार से हम लोग इस आठ को काट देंगे, काटेंगे तो पाई ए का क्यूब अपॉन सिक्स बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं, टोटल वॉल्यूम ऑफ पार्टिकल निकालते हैं। तो टोटल वॉल्यूम ऑफ पार्टिकल में यहाँ पे देख लो अच्छे से, यहाँ पे आपको थोड़ा समझना पड़ेगा कि टोटल वॉल्यूम, देखो भाई हमारे यहाँ पे ध्यान दो, सिंपल क्यूबिक यूनिट लैटिस में हमारे कितने पार्टिकल होते हैं, एक ही तो पार्टिकल होता ही है, हमने देखा था ना, एक ही तो पार्टिकल है, है ना, एक तो पार्टिकल ही है। तो जो हमारा सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल है उसमें सिर्फ एक ही पार्टिकल होता है। तो भाई अभी जो हमने निकाला है ये हमारा एक यूनिट सेल का यहाँ पे हमारा आ, मतलब वॉल्यूम है ना, हमको टोटल वॉल्यूम चाहिए, हमको टोटल वॉल्यूम चाहिए। तो अब आप ही बताओ कि volume occupied by particle in a unit cell, तो भाई यूनिट सेल में कितने पार्टिकल है? यूनिट सेल में एक ही तो पार्टिकल ही है, तो one into pi a cube upon six कर दोगे तो पाई ए क्यूब अपॉन देखो सिक्स आ गया यहाँ पे, उतना ही रहेगा। पैकिंग एफिशिएंसी का फॉर्मूला क्या है कि packing efficiency is equal to volume occupied by a particle in a unit cell divided by total volume in a unit cell. तो टोटल वॉल्यूम कितना है, इतना है, और volume occupied by in a unit cell कितना है हमारा यहाँ पे, तो ये हमारा पाई ए का क्यूब अपॉन सिक्स है, यहाँ पे देखो डाल दिया। और total volume of unit cell कितना होता है, तो भाई एक कोई भी यूनिट सेल क्यूब के फॉर्म में होता है, और क्यूब का एजेस कितना है, ए होता है, और ए का क्यूब यानी कि एज का क्यूब, किसी भी के किसी भी क्यूब के क्यूब का जो साइड होता है, साइड का क्यूब, साइड का क्यूब यानी थ्री, तो वही उसका वॉल्यूम कहलाता है ना। तो हमारे टोटल वॉल्यूम किसी यूनिट सेल कितना होता है, हमेशा ए क्यूब ही हमेशा होता है। तो यहाँ पे डिवाइड करोगे ए क्यूब और ये हमारा एक पार्टिकल का है, मल्टीप्लाई मारो, काटो जो कटता है काटो, hundred pi hundred pi upon six, multiply मारो, यहाँ पे फिफ्टी टू पॉइंट थ्री सिक्स मिलेगा। तो इंपॉर्टेंट थिंग समझ लो कि मान लो कि कोई यूनिट सेल जो होता है उसमें हंड्रेड परसेंट उसके पास खाली जगह है, तो उसमें से सिर्फ fifty two point thirty six percent ही स्पेस को ऑक्यूपाई किया गया बाय द पार्टिकल, और बाकी खाली जगह कितनी बच गई forty seven point six four, मतलब हंड्रेड में से इसको माइनस कर दो, इतना आ जाएगा। ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। Packing efficiency of a metal crystal in a body centred cubic lattice, और फेस सेंटर्ड का तो रिड्यूस है। ठीक है, चलो बॉडी सेंटर्ड की बात करते हैं। तो बॉडी सेंटर्ड में कॉर्नर में पार्टिकल होते हैं और बीच में भी पार्टिकल रहते हैं, समझा कि नहीं समझा? तो इनके ये देखो यहाँ पे सारे रेडियस यहाँ पे पकड़ लो, सब रेडियस है। अब देखो तो पहला रेडियस पहले निकालना होता है ना, पहले रेडियस निकालो, देन वॉल्यूम निकालो, देन टोटल वॉल्यूम निकालो, देन पैकेजिंग एफिशिएंसी निकालो। आप देख सकते हो यहाँ पे रेडियस, एक पार्टिकल का वॉल्यूम, फिर टोटल वॉल्यूम, फिर पैकिंग एफिशिएंसी, वही यहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा, यहाँ पे रेडियस निकालना पड़ेगा। तो radius of sphere, we will use Pythagoras theorem. हम किसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे, थ्योरम लगाएंगे एफ ई डी में। तो एफ ई और ये देखो डी में ऐसे लगाएंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देखो ई जो है एफ ई और डी, ये हमारे देखो यहाँ पे 90 बना रहा है। ठीक है, देखो ये एफ ई डी हमारा 90 बना रहा है ये। ठीक है, तो यहाँ पे 90 बन रहा है, मतलब पाइथागोरस थ्योरम। तो इसके सामने वाला ये हाइपोटेन्यूज है, यानी एफ डी हमारा हाइपोटेन्यूज है। तो हाइपोटेन्यूज का square is equal to side का स्क्वायर, यानी साइड कौन है हमारा एफ डी, तो हाइपोटेन्यूज है। तो एफ ई और यहाँ पे जो ई डी है ये हमारे कौन हो गए, साइड हो गए। तो इनका देखो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम लग गया। अब देखो भाई, देखो यहाँ पे जरा ध्यान दो, जो एफ ई है और जो ये हमारा डी ई है, ये दोनों हमारे कौन है, साइड है, यानी एज है। तो एज हमारा ए होता है, तो ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर, यहाँ बनेगा टू ए का स्क्वायर। आगे बढ़ते हैं, अब आते हैं ट्रायंगल ए एफ डी में। तो ए एफ और डी में आते हैं, ये वाले ट्रायंगल में आते हैं अभी। अब इस ट्रायंगल में यहाँ पे जो हमारा ए डी एफ है, यानी कि ए और जो डी और एफ है, ये हमारा 90 है, तो इसके सामने वाला ये हमारा जो ए डी ए ई होगा हमारे यहाँ पे, जो ये ए ई ए एफ है, ए एफ, ये हमारा क्या होगा, ये ए एफ हमारा बन जाएगा यहाँ पे हाइपोटेन्यूज। हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर इज इक्वल टू, देखो इस ट्रायंगल में हाइपोटेन्यूज कौन है, ए ई है, सॉरी ए एफ है, अब वो एफ को मैं ई पढ़ रहा हूँ, तो ये ए एफ है, ए एफ हमारा हाइपोटेन्यूज है, तो ए एफ हमारा हाइपोटेन्यूज बन जाएगा। और ये हमारा देखो ए डी साइड है और हमारा एफ डी साइड है, देखो इन दोनों को हम स्क्वायर कर देंगे। अब हम क्या करेंगे यहाँ पे जरा ध्यान दो अच्छे से, हमको एफ डी मिल गया है, एफ डी मिल गया कितना है, टू ए का स्क्वायर, देखो यहाँ पे टू ए का स्क्वायर डाल दो। और हमको ए डी कितना आएगा, देखो ए डी दिखाता हूँ आपको, ए से डी, ये जो ए डी है, ये ए डी कितना होगा, ये हमारा ए का स्क्वायर होगा। क्यों भाई, क्योंकि हमारा ये एज है ना, ये हमारा एज है ना, और एज कितना होता है ए, तो यहाँ पे ए डी का स्क्वायर है ना, तो ए डी ए है, तो ए डी का स्क्वायर ए स्क्वायर आएगा, तो ए स्क्वायर आ गया। यहाँ पे बनेगा थ्री ए स्क्वायर, तो ए एफ की वैल्यू निकाल लूंगा हम यहाँ पे, A F square is equal to three A का स्क्वायर है, स्क्वायर रूट ले लूंगा तो रूट थ्री ए बन जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जरा ध्यान देना अच्छे से, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है हमारा यहाँ पे। फ्रॉम फिगर, फिगर में देखो कि भाई देखो यहाँ पे देखो कि यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक, फिर यहाँ तक, फिर यहाँ तक, ऐसे कितने रेडियस हुए, तो वन टू थ्री फोर, चार रेडियस हुए ना। यानी कि जो ये ए एफ है, ए से लेके एफ तक का देखो चार रेडियस, ये एक, ये एक और ये एक, चार रेडियस बन रहे हैं यहाँ पे। तो यानी कि ए एफ कितना आ रहा है, चार रेडियस के बराबर है, और ए एफ हमको रूट थ्री ए भी मिला है, तो ए एफ और ए एफ यानी four R is equal to root three है, यानी फोर आर इज इक्वल टू देखो यहाँ पे रूट थ्री है, यानी आर इज इक्वल टू यहाँ से आर की वैल्यू निकालोगे तो R is equal to root three A upon four, equation डाल दो यहाँ पे, आर की वैल्यू मिल गई, हमारा रेडियस मिल गया। अब चलते हैं वॉल्यूम की तरफ, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर कितना हो जाएगा हमारा यहाँ पे, तो volume of sphere four upon three pi R का क्यूब बन जाएगा। अब four upon three pi R का क्यूब हमारा यहाँ पे जो है, तो रेडियस कितना दिया हुआ है, रूट थ्री अपॉन ए दिया, देखो यहाँ पे रूट थ्री अपॉन ए डाल दो, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो तुम लोग अच्छे से, सॉल्व करोगे तो ये रूट थ्री ए का क्यूब है ना, तो देखो रूट थ्री ए का क्यूब, फिर ये ए का क्यूब, तो देखो ए का क्यूब, फिर चार का सिक्सटी फोर हो जाएगा, चार इंटू चार इंटू चार, तो चार चौक सोलह, सोलह चौक चौसठ, यानी सिक्सटी फोर बन जाएगा, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे ध्यान दो अच्छे, थोड़ा दिमाग लगाने का। अभी देखो रूट थ्री का क्यूब क्या होगा, तो root three into root three into root three, तो ये बनेगा थ्री ओनली और ये बनेगा रूट थ्री, यानी थ्री रूट थ्री। यहाँ पे देखो थ्री रूट थ्री आ गया, ठीक है। अब ये थ्री से ये थ्री काट दो और ये चार से यहाँ पे सोलह टाइम भी ये कट जाएगा, तो बचेगा क्या, ओनली बचेगा root three pi, root three pi, ये ए का क्यूब यहाँ पे और सिक्सटीन, ठीक है। टोटल वॉल्यूम में आ जाओ। अब देखो भाई हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे बेस सेंटर्ड यूनिट की, बेस सेंटर्ड क्यूबिक लैटिस की। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये हमारा टोटल वॉल्यूम कितना मिलेगा, बेस सेंटर्ड में दो पार्टिकल होते हैं, तो बस क्या करोगे इस, इसमें हम लोग जो हमारे को यहाँ पे वॉल्यूम ऑफ स्फीयर मिला है, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, दो पार्टिकल से मल्टीप्लाई मार देंगे, क्योंकि दो पार्टिकल तो होता ही है, एक पार्टिकल का इतना तो दो पार्टिकल का कितना, दो से मल्टीप्लाई कर दो।
तो दो से मल्टीप्लाई करोगे तो ये सोलह कट के आठ बन जाएगा। देखो हमारा टोटल वॉल्यूम मिल गया। अब टोटल वॉल्यूम मिल गया तो हम पैकेजिंग एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। देखो ये पैकेजिंग एफिशिएंसी कितनी होती है, volume occupied by unit cell, देखो इतना है, और टोटल वॉल्यूम तो हमेशा ए क्यूब ही रहता है इंटू हंड्रेड, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है आपको, ये आठ हमारा नीचे आएगा, ये मैथमेटिक्स है, आपको पता होगा कि ए अपॉन बी और अगर मान लो सी अपॉन डी है तो इसको कैसे लिख सकते हो, ए अपॉन बी और ये हमारा डी अपॉन सी। देखो ऐसा हो सकता है, यानी कि ये जो हमारा बी और सी था एक साथ आ जाता है, तो ये एट हमारा नीचे आ जाएगा, आठ नीचे आ गया, ए का क्यूब ए का क्यूब कट गया। देखो यहाँ पे कटने के बाद पाई की वैल्यू 3.146 होती है, इसको सॉल्व करोगे तो 68% मिलेगा। यानी वॉल्यूम कितना ऑक्यूपाई हुआ बीसीसी में 68%, तो कितना खाली जगह बच गया, 32% खाली जगह बच गई। समझा अच्छे से? यहाँ पे थोड़ा सा देख लो इन चीजों को, यहाँ पे थोड़ा इसको देख लो कि जो हमारा सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में है कोऑर्डिनेशन नंबर छह है और पैकिंग एफिशिएंसी 52 है। बीसीसी में यहाँ पे हमारा कोऑर्डिनेशन नंबर फोर है और पैकिंग एफिशिएंसी देखो अभी निकाला 68 है, और एफसीसी का तो रिड्यूस ही हो गया, बट अगर करना है तो कर लो, इट्स योर चॉइस. गाइस आपको कह दूं कि यार शेयर कर दो यार, हेल्प कर दो सभी लोगों की, शेयर करोगे तो हेल्प होगी, सबकी हेल्प होगी, ठीक है। चलो अभी आगे बढ़ते हैं हम लोग, यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाते हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपके सामने देके रखा है रूल, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये यहाँ पे जो इतना दिया है ना, देखो मैं यहाँ पे इतना आपको दिखाता हूँ, ये जो इत्तू सा देके रखा है ना, इसको इत्तू सा नहीं समझने का, बाबा रे बाबा, ये इत्तू सा नहीं, इसके ऊपर आपके बुक में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं और आप, अगर आप इसे सॉल्व नहीं कर पाओगे तो गए काम से। देखो यहाँ पे तो number of particle and unit cells in x gram of metallic crystal, तो आपसे एग्जाम में पूछता भी है बहुत सारे क्वेश्चन कि find the number of particle and the unit cells in the x gram of the metallic crystal. तो इनके लिए ऐसा यहाँ पे दिया है ना, बट स्टिल हम यहाँ पे बहुत सारे फॉर्मूला देखेंगे, ये कोई प्रूफ नहीं है, कुछ नहीं, बस ये फॉर्मूला है आपको जो याद करने हैं। तो फॉर मोलार मास के लिए, मोलार मास जिंदगी में पूछा ना तो आपको ये वाला फॉर्मूला याद रखने का है, ठीक है। ये फॉर्मूला याद रखना कि molar mass is equal to density और ए क्यूब, ए क्यूब तो हमेशा वॉल्यूम होता है, क्या यूनिट सेल का वॉल्यूम, तो A cube, Avogadro number, number of particle present in the unit cell, तो ये सब देखो यहाँ पे लिख के रखा है, इसको याद कर लो, ये सब फॉर्मूला है, ये कोई प्रूफ नहीं है। फिर अगला अगर क्वेश्चन किसी ने पूछ लिया number of particle in x gram of metal के बेसिस पे, कुछ नहीं तो molar mass M, Avogadro number पता है, तो एक्स ग्राम ऑफ मेटल में x into N A upon M particle present होंगे। अगर मान लो जैसे कि देखो आपको किसी ने कह दिया कि कोई भी एक मान लो सब्सटेंस है और उस सब्सटेंस में अगर आपसे किसी ने कह दिया कि उसका मोलार मास मान लो 23 है और एवोगैड्रो नंबर तो आपको पता ही होता है कि N A six point two three into ten twenty three होता है, तो आपसे पूछ लिया कि मान लो 10 ग्राम ऑफ कोई सब्सटेंस था जिसका मोलार मास 23 है, तो बताओ कि उसके अंदर कितने नंबर ऑफ पार्टिकल प्रेजेंट होंगे। तो कुछ नहीं, आपको यहाँ पे क्या करना है, ये एक्स देखो फॉर्मूला, एन ए आपको पता है, एम की वैल्यू पता है, पुट करो और फटाफट यहाँ पे आंसर निकाल लो। तो इस तरीके से भी आप लोग इसको यहाँ पे सॉल्व कर सकते हो, इस बात को आपको ध्यान देना है। तो इस सब आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप आखिर करते क्या हो।
समझा मैंने क्या कहा, इसे ध्यान रखो। ऐसे फिर आप यहाँ पे देखो आ सकते हो इस तरीके से, इसको भी आप सॉल्व कर सकते हो यहाँ पे कि किस तरीके से substitution of M gives number of particle x gram, है ना। तो आप देखो अभी क्या करोगे, ये जो हमारा यहाँ पे ये है, तो यहाँ पे देखो ये एम था ना, आपको दिख रहा होगा ये एम है ना, इस एम के जगह में ये पुट कर दिया, देखो एम के जगह में ये पुट कर दिया तो हमको ये मिल गया। तो number of particle present in x gram, ये फॉर्मूला भी आप याद रख सकते हो कि जब डेंसिटी दिया हो, वॉल्यूम दिया हो और फिर नंबर ऑफ पार्टिकल पूछा हो किसी भी सब्सटेंस में अमाउंट ऑफ ग्राम में, तो आप ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हो। बस याद रखने का कि एन क्या होता है, number of particle, A cube volume है, देखो याद रखना ए वॉल्यूम नहीं है, ए क्यूब वॉल्यूम है, ठीक है। Molar mass, Avogadro number, density, ये सब याद रखने का। आगे बढ़ते हैं, नंबर ऑफ यूनिट सेल्स की अगर बात, अभी देखो अभी किसकी थी, पार्टिकल की एक्स ग्राम में, अब एक्स ग्राम में नंबर ऑफ यूनिट सेल कुछ नहीं, वही सेम फॉर्मूला, तो यहाँ पे एक्स अपॉन रो ए का क्यूब फॉर्मूला लगाओगे। ऐसे यहाँ जाओ number of unit cell in volume V, तो यहाँ पे वी अपॉन ए क्यूब का यहाँ पे फॉर्मूला लगाओगे। तो इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पे अपने क्रिस्टल डिफेक्ट और इम्परफेक्शन की तरफ, यानी कि what is exactly crystal defects और इम्परफेक्शन, ये एग्जैक्टली क्या होता है। देखो भाई, जब हमारा क्रिस्टल बन रहा होता है, अब आपको ये टॉपिक समझाता हूं। जब हमारा क्रिस्टल बन रहा होता है, यानी कि जब हम क्रिस्टल बना रहे होते हैं तो क्या होता है, जब हमारा क्रिस्टल बनता है ना, तो उस वक्त जानते हो क्या होता है, उस वक्त ना हमारे छोटे छोटे क्रिस्टल से क्रिएट होते हैं। इस प्रोसेस को हम क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं, ठीक है। क्रिस्टलाइजेशन यानी कि जब हमारा खुद क्रिस्टल बनता है, यानी कि सारे पार्टिकल आते हैं, वो अरेंज हो रहे होते हैं, तो हम कहते हैं कि हमारा जो पार्टिकल अरेंज हो रहा है लैटिस के फॉर्म में, सब कुछ हो रहा है, तो हम इसे कहते हैं क्रिस्टलाइजेशन हो रहा है, ठीक है। अब आप ही बताओ, जब आप कोई घर जल्दी जल्दी बनाओगे तो अच्छा घर बनेगा क्या? नहीं बनेगा। उसको आपको क्या करना पड़ेगा, आराम आराम से घर बनाना पड़ेगा। तो अगर आप क्रिस्टलाइजेशन को ज़्यादा जल्दी जल्दी बनाओगे ना, आपके बनाने की रेट अगर ज़्यादा होगी तो आपके अंदर ज़्यादा डिफेक्ट आ जाएंगे आपके घर में, ठीक है। तो डिफेक्ट क्या होता है कि मान लो जैसे कि अगर आप पार्टिकल को अरेंज कर रहे हो तो इर्रेगुलरिटीज आ जाना, अरेंजमेंट में इर्रेगुलरिटी। जैसे कि अगर आप मान लो देखो घर में ईंटें होती ना, ईंटें, ईंट ईंट ब्रिक्स, तो ब्रिक्स को आप जब लगा रहे होते हो दीवारों में, क्या पता एक दो ब्रिक्स इधर उधर हो जाए, इर्रेगुलरिटी जो है अगर जल्दी जल्दी बनाओगे तो प्रॉपर ब्रिक्स नहीं लगेगी, वहां पे फिट नहीं कर पाओगे। तो irregularities in the arrangement of the constituent particle of a solid crystal, यानी कि जिस सॉलिड क्रिस्टल में, अब हर एक क्रिस्टल तो पार्टिकल से ही बनता है, तो जिस भी सॉलिड क्रिस्टल में तुम पार्टिकल को अरेंज कर रहे हो तो उसमें इर्रेगुलरिटीज आ जाती है उसके अरेंजमेंट में, उसी इर्रेगुलरिटी को इम्परफेक्शन या डिफेक्ट कहते हैं, ठीक है। अगर क्रिस्टलाइज ऐसा क्यों होता है, जब तुम ज़्यादा फास्ट फास्ट काम करते हो, बहुत ज़्यादा फास्ट, यार याद रहे कि किसी भी काम को ज़्यादा फास्ट मत करो, ठीक है, उसको अच्छे से एफिशिएंट वे में करो, ज़्यादा अच्छा होता है। धीरे धीरे करो बट एफिशिएंट वे में। ऐसा नहीं कि बीस चैप्टर रट डाला और कल भूल गया तो आपके याद करके फायदा क्या हुआ यार।
<laughs> ठीक है कि अगर आपने आज याद कर लिया 20 चैप्टर और कल भूल गए तो फायदा क्या याद करके, इससे अच्छा 5 ही याद करो, बट कम से कम 2-3 महीने तक याद रहे, ठीक है, याद रखो। तो क्रिस्टलाइजेशन अगर ज़्यादा जल्दी जल्दी करोगे तो ज़्यादा डिफेक्ट होगा। याद रहे कि कभी भी आइडियल क्रिस्टल, आइडियल क्रिस्टल उसे कहते हैं जिसमें कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई डिफेक्ट नहीं होता, और ये सिर्फ पॉसिबल होता है 0 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पे, ठीक है। तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। अब मैं आपको देखो एक छोटा करता हूँ इसको, आपको कुछ यहाँ पे दिख रहा होगा। देखो एक छोटे से इत्तू से पार्ट में, इत्तू से पार्ट में आपको पता है क्या कवर किया है, इतने से पार्ट में देखो ये पॉइंट डिफेक्ट कवर किया है। सोचो देखो इस तरीके से ढा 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 ढा, देख लो अच्छे से, इतने से पार्ट में पूरा क्रिस्टल पॉइंट डिफेक्ट जो है हमारा टाइप्स, पॉइंट डिफेक्ट के 3 type, stoichiometric point defect, impurity defect, non stoichiometric defect, सारे डिफेक्ट यहाँ पे इतने से पार्ट में पूरा कवर कर दिया है और ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन के साथ सब कवर किया है। जितना मैं लिख सकता था लिखा, जितना नहीं लिख सकता उसको एज इट इज छाप दिया, क्योंकि उतना आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया यार, मैंने सोचा कि आपको कहीं छोटा ना पड़े, तो मैंने इसी सेम चीज को, मैंने क्या किया, इसी सेम चीज को उठा के यहाँ से और अगले पेज में डाल दिया। देखो यहाँ पे अगले नेक्स्ट पेज में मैंने डाल दिया और ये हमारा लास्ट टॉपिक है। तो चलो शुरू करते हैं इसको जानना। यहाँ पे जरा देखो अच्छे से फटाफट। तो पॉइंट डिफेक्ट पहली बात क्या है कि जब हमने देखो देखा था ना कि हमारा जो लैटिस प्लस बेसिस, लैटिस मतलब अरेंजमेंट और बेसिस मतलब जो पार्टिकल हम उन पॉइंट में अरेंज करते हैं, तो जब हम अरेंजमेंट कर रहे होते हैं उसी वक्त कुछ ना कुछ उस लैटिस में प्रॉब्लम आना, यानी कि this defect are irregularities produced in the arrangement of basis at lattice point, basis at lattice point in crystalline solid. कहने का मतलब क्या है कि मैंने आपको बताया था ना, देखो आपको मैं दिखाता हूं यहाँ पे, हाँ आपको सब समझ जाएगा। देखो अब जब यहाँ पे ये हमारा अरेंजमेंट का ढांचा है, स्ट्रक्चर है, है ना, डेमो, डेमो स्ट्रक्चर है। अब यहाँ पे हमने पॉइंट लगाना शुरू किया, पॉइंट मतलब पार्टिकल डालना शुरू किया। तो हमारे जब हम पार्टिकल डालते हैं, जैसे यहाँ डाला, यहाँ डाला, यहाँ डाला, हर जगह तो डालते ही है, ठीक है, यहाँ डाला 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 डाल दिया। अब जब डाल दिया, मान लो यहाँ पे डालने में प्रॉब्लम हो गई, यहाँ डाल नहीं पाया, थोड़ा आपको समझाता हूँ इस वाले पेन से, यहाँ भी डाला, यहाँ भी डाला, हर जगह डाला, किधर किधर डाला, हर जगह इस पार्टिकल को, इस अरेंजमेंट में पार्टिकल के पॉइंट को डाल दिया। अब मान लो ड्यूरिंग जब हम डाल रहे होते तो यहाँ पे नहीं डाला, यहाँ पे जब हमने नहीं डाला तो क्या हो सकता है आप ही जरा बताओ। देखो यहाँ पे मान लो मैंने ऐसा कर दिया, आप देखो ऐसा कुछ कर दिया, देखो खाली हो गई ना वहां पे जगह, जब खाली हो गई तो इस स्ट्रक्चर का प्रॉपर जो इससे जो क्रिस्टल बनेगा, इससे जो क्रिस्टल बनेगा ये प्रॉपर बनेगा क्या? नहीं। इसी को कहते हैं पॉइंट डिफेक्ट, यानी कि जब हमारे पॉइंट में हमारा जो पॉइंट्स होता है यहाँ पे, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? हमारा देखो हमें पॉइंट आपको दिख गया होगा, आप देखो पॉइंट दिख गया, हमारे पॉइंट्स में पार्टिकल ही नहीं होंगे तो वो अरेंजमेंट अच्छे से होगा क्या? आपके अंदर हड्डी नहीं होगी तो आपकी बॉडी कैसे अरेंज रहेगी? अच्छे से नहीं रहेगी। तो वैसे कोई क्रिस्टल कैसे अरेंज रहेगा? तो उसी क्रिस्टल में फिर क्या होता है? डिफेक्ट आ जाता है। समझा कि नहीं समझा मैं क्या बोल रहा हूँ? उसी क्रिस्टल में क्या आता है? डिफेक्ट आ जाता है। तो इस बात को आपको अच्छे से ध्यान रखना है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आते हैं अपने पॉइंट डिफेक्ट में। देखो तो अब वही आपको समझ गया होगा पॉइंट डिफेक्ट क्या है कि the defect are irregularities produced in arrangement of basis at lattice point in crystalline solid. इसके तीन टाइप है, stoichiometric, impurity, non stoichiometry. Stoichiometry के चार टाइप होते हैं। पहला है वैकेंसी डिफेक्ट, फिर self interstitial defect, Schottky defect and then after that Frenkel defect. तो ये चार टाइप है हमारे किसके? स्टोइकियोमेट्रिक के। देन इंप्योरिटी डिफेक्ट के दो type, substitutional impurity defect, interstitial impurity defect, बस दो टाइप है। फिर नॉन स्टोइकियोमेट्रिक के दो टाइप, मेटल डिफिशियंसी डिफेक्ट और उसके बाद यहाँ पे मेटल एक्सेस डिफेक्ट। तो बस आपको इतना समझना है, यानी कि चार स्टोइकियोमेट्रिक के, दो इंप्योरिटी के और दो नॉन स्टोइकियोमेट्रिक के, यानी कि टोटल आठ डिफेक्ट आपको यहाँ पे पढ़ने। इस पूरे में आपको मैंने सब समझा दिया है, चाहो तो आप खुद से भी रीड करोगे सब आपको समझ जाएगा। देखो भाई वैकेंसी में क्या होता है, सिंपल सी बात है, वैकेंसी में क्या होता है कि ड्यूरिंग पार्टिकल्स, ड्यूरिंग क्रिस्टलाइजेशन, जब क्रिस्टलाइजेशन हो रहा होता है, क्रिस्टलाइजेशन मतलब formation of crystal, formation of crystal, तो जब क्रिस्टल बन रहा होता है उस वक्त क्या होता है, पार्टिकल हमारा मिसिंग होता है। क्या होता है, हमारा जो पार्टिकल रहता है हमारा वो पार्टिकल क्या होता है, मिसिंग होता है। देखो यहाँ से पार्टिकल ही मिसिंग है, तो वैकेंसी डिफेक्ट हो गया। अब यहाँ पे देखो सेल्फ इंटरस्टिशियल में आ जाओ। इंटरस्टिशियल में क्या होता है कि कभी भी, पहली बात तो इंटरस्टिशियल का मतलब क्या है, याद रखो कि दो पार्टिकल के बीच की जो जगह होती है ना, जैसे कि इसके और इसके बीच में जो जगह है उसे इंटरस्टिशियल कहते हैं। तो उसके बीच में कभी-कभी देखो ज्यादा पार्टिकल, एक देखो ज्यादा पार्टिकल आ गया, देखो ये पार्टिकल ये पार्टिकल के बीच की ये जगह है, तो इस जगह में एक एक्स्ट्रा पार्टिकल आ गया, या तो फिर उसके बीच का पार्टिकल ही गायब हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे दो तरीकों से ये सेल्फ इंटरस्टिशियल डिफेक्ट होता है, या तो कभी-कभी ज्यादा पार्टिकल आ जाना, या तो कभी-कभी पार्टिकल ही चले जाना। आपकी बॉडी में अगर ज्यादा हड्डी आ जाएगी तो भी आप डिफेक्ट वाले कहलाओगे, और हड्डी नहीं रहेगी तो भी आप डिफेक्ट वाले कहलाओगे ना, तो कुछ वैसा ही है। आते हैं स्कॉटकी डिफेक्ट में। स्कॉटकी डिफेक्ट हमेशा आयोनिक कंपाउंड में होता है। तो सिंपल सी बात है कि इसमें कटायन या फिर अब आयोनिक कंपाउंड भाई कटायन अनायन से बनता है, तो जो स्कॉटकी डिफेक्ट है वो आयोनिक कंपाउंड में ही सिर्फ होता है। तो यहाँ पे कटायन अनायन मिस हो जाएंगे। अब देखो जैसे कि आप ही बताओ, अब यहाँ पे हमारा प्लस होना चाहिए ना, देखो नहीं है। यहाँ पे हमारा देखो माइनस होना चाहिए, देखो नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा, कटायन की वैकेंसी क्रिएट होगी और अनायन की वैकेंसी क्रिएट हो गई। वैकेंसी मतलब खाली जगह है, तो यहाँ पे मतलब खाली जगह क्रिएट हो जाती है। तो condition for the formation of Schottky defect क्या है कि वही high degree of ionic character, high coordination number of the anion, जो रेशियो है वो बराबर नहीं होता है। तो ये सब कंडीशन है कि स्कॉटकी डिफेक्ट होता है। याद रहे स्कॉटकी डिफेक्ट सिर्फ कटायन अनायन में होता है। और कॉन्सिक्वेंसेस क्या है आप इसको रीड कर लोगे समझ जाएगा कि वॉल्यूम रिमेन्स अनचेंज्ड, जो आयन का नंबर है डिक्रीज इंक्रीज होता है, मासेस डिक्रीज होती है, तो सब आप ध्यान रखना।
आगे आते हैं फ्रैंकल डिफेक्ट में। तो फ्रैंकल डिफेक्ट में क्या होता है कि जब हमारे आयन होते हैं किसी भी आयोनिक कंपाउंड के, वही मिस हो जाते हैं, यानी कि यार आयन ही गायब हो जाते हैं। देखो यहाँ पे जैसे कि देखो ये जो हमारा यहाँ पे फ्रैंकल डिफेक्ट है ये कुछ कुछ स्कॉटकी डिफेक्ट से मिलता जुलता है, ठीक है, बट फिर भी यहाँ देख लो इसमें नंबर ऑफ आयन ही गायब हो जाते हैं किसी भी रेगुलर लैटिस में। आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे देखो प्लस होना चाहिए था बट गायब है, वैकेंसी कटायन हो गई यहाँ पे, और यहाँ पे माइनस है, देखो ये हमारा यहाँ पे प्लस है, ये गायब है, तो यहाँ से इस तरीके से हमारे कटायन की और अनायन की यहाँ पे वैकेंसी क्रिएट होती है। और कभी-कभी देखो एक एक्स्ट्रा प्लस आ गया, एक्स्ट्रा देखो प्लस आ गया, ये समझ रहे हैं ना, तो एक्स्ट्रा इंटरस्टिशियल साइट में देखो कटायन अनायन हमारे आ गए। तो इस तरीके से फ्रैंकल डिफेक्ट में होता है, यानी कि कभी-कभी आयन चले जाते हैं और कभी-कभी आयन आ जाते हैं, ऐसा होता है फ्रैंकल डिफेक्ट में। बट स्कॉटकी डिफेक्ट में क्या होता है कि सिर्फ चले जाते हैं, यानी कि सिर्फ वैकेंसी हो जाती है। और फ्रैंकल में क्या होता है, वैकेंसी भी होती है और कभी-कभी एक्स्ट्रा भी आ जाते हैं। तो ये बात ध्यान रखना। तो ये कंडीशन से आप इसको याद रखना, एग्जाम में लिख सकते हो कि conditions for the formation of Frenkel defect और consequences of the Frenkel defect. तो आप थोड़ा इसको याद रखना अच्छे से। अब आगे आते हैं इंप्योरिटी में। वही अब इंप्योरिटी का मतलब क्या है कि आप मान लो प्योर थे और आपको किसी ने आके इम्प्योर कर दिया तो आप इम्प्योर बन गए। तो इंप्योरिटी मतलब क्या है कि किसी भी क्रिस्टल में किसी बाहर का फॉरेन का एटम आता है और वो एटम फॉरेन का एटम आने के बाद आप उसको उसमें अटैच हो गए। जैसे कि मान लो अगर मान लो अपना आयरन है तो आयरन अभी प्योर है, अब कल को उसमें कॉपर मिक्स कर दोगे तो वो इम्प्योर बन जाएगा ना, बस वही होता है यहाँ पे इंप्योरिटी डिफेक्ट में। तो सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट पहला टाइप है। यहाँ पे क्या होता है, फॉरेन एटम आता है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा यहाँ पे क्या है, ये स्ट्रक्चर जो दिया है ये हमारे स्टील का स्ट्रक्चर है। तो यहाँ पे देखो ये पूरे स्टील के पार्टिकल है हमारे, यहाँ पे स्टील के पार्टिकल है हमारे, और बीच में देखो ये कौन है भाई, कॉपर घुस गया यहाँ पे, कॉपर या जिंक घुस गया। तो इससे हमारा क्या होगा, यहाँ पे सब्स्टिट्यूशनल इंप्योरिटी डिफेक्ट हो गए, सब्स्टिट्यूट हो गए। यहाँ पे हमारा कौन, ये ऑरेंज वाला पार्टिकल होना चाहिए यानी कॉपर का, बट अब यहाँ पे क्या होगा, देखो जिंक का पार्टिकल आ गया, तो इस तरीके से यहाँ पे डिफेक्ट हो गया। ऐसे ही वैकेंसी थ्रू एलोवेलेंट, यहाँ पे देख लो, एलोवेलेंट मतलब यहाँ पे हमारे कुछ आयन ही गायब हो गए, तो vacancy of sodium plus ion गायब हो गए, तो कुछ कुछ सोडियम या किसी भी मेटल के आयन ही हमारे गायब हो जाते हैं थ्रू दी ऑक्सीडेशन स्टेट की बेसिस पे डिपेंड होता है। तो ये अलायोवेलेंट हो गई, आप इसको रीड कर लो। फिर इंटरस्टिशियल डिफेक्ट में आप यहाँ पे देख लो, यहाँ पे देखो इंटरस्टिशियल मतलब समझा ना कि जो खाली जगह होती है, जैसे कि ये खाली जगह है बीच का, उसके जगह में कोई दूसरा सब्सटेंस आ जाए, यानी कि impurity atoms occupies interstitial spaces of lattice structure, यानी किसी इंटरस्टिशियल साइट में कोई दूसरा स्ट्रक्चर आके बैठ जाता हो, यानी खाली जगह में कोई दूसरा स्ट्रक्चर आके बैठ जाए, तो हम कहते हैं कि वो इंटरस्टिशियल इंप्योरिटी डिफेक्ट कहलाता है। तो इसको आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान में रखना पड़ेगा, जो कि इंपॉर्टेंट था। फिर अब आते हैं हम यहाँ पे दूसरा हमारा नॉन स्टोइकियोमेट्रिक में देख लो।
तो नॉन स्टोइकियोमेट्रिक में वही मेटल डिफिशियंसी डिफेक्ट, यानी कि देखो मेटल ही गायब हो गया, वैकेंसी क्रिएट हो गई, वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट हमारे यहाँ पे क्रिएट होती है। इस तरीके से आपको समझना है कि मतलब वही नंबर ऑफ आयंस और कटायंस एनायंस जो होते हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट रेशियोज क्रिएट होता है, यानी कि कुछ मैचिंग मैचिंग नहीं होता, सब डिफरेंट रहता है, कटायन एनायन का नंबर्स वही है। और देखो यहाँ पे देख लो अच्छे से, और मेटल एक्सेस में क्या होता है, एक्सेस मेटल वाले में क्या होता है, ज्यादा नंबर ऑफ मेटल देखो आ गया, इंटरस्टिशियल साइट में ज्यादा जिंक आ गया, यहाँ पे देखो ज्यादा इंटरस्टिशियल साइट में यहाँ पे ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स आ गए। तो इस तरीके से सारी चीजें क्रिएट होती है। यहाँ पे एफ सेंटर यहाँ पे क्रिएट होता है, यानी कि सारे पार्टिकल गायब हो गए और एक सिंगल इलेक्ट्रॉन हमारा बीचों बीच में रहेगा। तो इस तरीके से हमारा सारी चीजें क्रिएट होती है। तो ये सब हमारा पॉइंट डिफेक्ट के अंदर आता है। अब इन सबको एक्सप्लेन करूंगा तो अलग से पॉइंट डिफेक्ट का ही पूरा दो घंटे का लेक्चर बनता है। तो अब मैंने इतना यहाँ पे आपको समझाया है, इस नोट्स को आप बस पढ़ लोगे, इतना तो काम आप खुद के लिए कर सकते हो ना, इतना अगर आप खुद के लिए कर लेते हो तो समझो कि आपका सब काम पच्चीस हो जाएगा। सो गाइस, जो आपको पढ़ा रहा था उस बंदे का नाम था मिस्टर Prashant Tiwari, और thank you so much for watching this video. Subscribe कर देना भाई हमारे चैनल को, और हमारे चैनल का नाम है new indian era, तो इस चैनल को सबको शेयर कर दो। ऐसे ही अगर आपको दूसरे चैप्टर की वीडियो चाहिए तो मुझे बता दो, मैं और चैप्टर की वीडियोस भी आपको ला के दे दूंगा, ठीक है। So thank you so much for watching this video my dear. मिलेंगे ऐसे ही अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, bye to all of you.